नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Meena Classes के स्टडी पर फॉल। सबसे पहला आज का टॉपिक है मेजरमेंट ऑफ रेनफॉल, ओके, या फिर इसे Rain_Gauge से भी समझ सकते हैं, ओके। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहने वाला है Hydrograph, कि ये Hydrograph होता क्या चीज है और क्यों हमें इसकी रिक्वायरमेंट होती है, क्यों हमें इसे बनाना पड़ता है। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं हीटोग्राफ के बारे में कि हीटोग्राफ क्या चीज है और इसकी जरूरत हमें क्यों पड़ जाती है। और आज का हमारा लास्ट टॉपिक रहने वाला है flood and flood control, okay. So very good morning to all of you भाई, जो भी लोग आ रहे हैं सभी लोगों को नमस्कार, शुभ प्रभात। और फटाफट से आ जाओ भाई और अपने साथ वाले जितने भी हैं सभी को बुला लीजिए, सबके साथ में शेयर कर दीजिए जिससे कि हमारी क्लास जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो सके। Pankaj ji very good morning to you, Kumar Surendra ji very good morning, Rajesh Kumar ji very good morning, Deepak ji good morning, Vishal ji good morning आपको भी भाई नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। और फटाफट से आ जाइए और जो लोग नहीं आए हैं उन्हें फटाफट से बुला लीजिए, ठीक है। अगर हम थोड़ा सा इसके जस्ट इंट्रोडक्शन की बात करना चाहें कि भाई क्या आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है, तो सबसे पहला टॉपिक आप लोगों को दिख रहा होगा मेजरमेंट ऑफ रेनफॉल। अगर मेजरमेंट ऑफ रेनफॉल की बात करें तो इसे हम करते हैं भाई कि बारिश को कैसे नापा जाए, कि जो बारिश हुई है किसी पर्टिकुलर एरिया में उसे हम कैसे माप सकते हैं, कैसे पता लगा सकते हैं कि इस एरिया में इतनी बारिश हुई होगी। और ये मेजरमेंट लेने के लिए हम काम में लेते हैं किसे, Rain_Gauge को। जो हमारे अलग-अलग तरह के Rain_Gauge होते हैं, ठीक है। Rain_Gauge जो है उनका भी दो तरह के होते हैं, पहला होता है हमारा नॉन रिकॉर्डिंग टाइप, दूसरा होता है रिकॉर्डिंग टाइप, ठीक है। इसके बाद में जो Hydrograph है हमारा, ये हमारा प्लॉट किया जाता है डिस्चार्ज और टाइम के बीच में। डिस्चार्ज और टाइम के बीच में बनाया जाता है आपका Hydrograph। हीटोग्राफ आपका बनाया जाता है intensity of rainfall and time के बीच में। और फ्लड एंड Flood Control, मतलब बाढ़ जो है, बाढ़ कैसे आ सकती है, क्या होती है बाढ़ और कैसे कितना पानी बाढ़ में बाहर निकल सकता है और कैसे इसको कंट्रोल किया जा सकता है, ये सारे हमारे टॉपिक रहने वाले हैं। सो वेरी गुड मॉर्निंग भाई जो भी लोग आ चुके हैं। Mohini ji very good morning, Sandeep ji very good morning, BL ji very good morning, Jitendra Kumar ji very good morning to you. चलिए भाई ओके, सो फटाफट से शेयर भी कर दीजिए जिससे कि हमारी क्लास जल्दी स्टार्ट हो। फटाफट से क्लास स्टार्ट कर लेते हैं क्योंकि काफी अच्छे आज के टॉपिक रहने वाले हैं। और आज के इन टॉपिक के लिए मैं स्पेशली आपको बोल रहा हूं कि हम लोग शुद्ध देसी तरीका एक यूज में लेने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि सारी चीजें है ही ऐसी कि बारिश हो गई, बारिश को कैसे नापेंगे, तो इसमें तो क्या है यार, अगर इसको एक साइंस की फॉर्म में पढ़ते हैं तो ढंग से समझ में नहीं आता, और अगर लोकली पढ़ोगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे हमारे आसपास अभी क्या है, बारिश हो ही रही होगी सब लोगों के आसपास, तो उसे कैसे हम मेजर कर सकते हैं। इसके बाद में Hydrograph है, हीटोग्राफ है और फ्लड एंड इट्स कंट्रोल की। बाढ़ जो है वो कैसे आती है। इंडिया में आपने हर साल पढ़ा होगा न्यूज़पेपर्स के थ्रू या फिर किसी आर्टिकल में कि बाढ़ आ रही है, बाढ़ आ जाती है, बाढ़ आ जाती है। तो ये बाढ़ जो है वो आती कैसे है, कब आती है, कि अगर कितना पानी एक्स्ट्रा हो जाए तो उसे बाढ़ माना जाएगा, और अगर आ भी जाए बाढ़ तो उसे कंट्रोल कैसे करें, और जो बाढ़ आने का पूर्वानुमान होता है कि भाई पहले से ही हम पता लगा लें कि हाँ बाढ़ आ सकती है, तो उसे भी कैसे लगाया जाता है, इन सारी बातों को आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं भाई। सबसे पहले measurement of rainfall, measurement of rainfall. ठीक है, मेजरमेंट ऑफ रेनफॉल में सबसे पहला हमारा जो पॉइंट है वो है कि rainfall is measured by, rainfall is measured by rain gauge. Okay, किससे मेजर करते हैं भाई रेनफॉल को? रेनफॉल को आपका मेजर किया जाता है Rain_Gauge की हेल्प से। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट तो आपका यहाँ पर ये बन जाता है। ओके, चलिए, वेरी गुड मॉर्निंग भाई Malkan ji, Amritlal ji, very good morning. Okay, सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या हो जाता है यहाँ पर, rainfall is measured by rain gauge. किसकी हेल्प से किया जाता है भाई? बरसात को किससे मापते हैं? Rain_Gauge से। ठीक है, Rain_Gauge या फिर इसे वर्षा मापी यंत्र भी कहा जाता है। तो इसकी हेल्प से क्या करते हैं हम, मेजरमेंट करते हैं रेनफॉल का कि कितनी बारिश आपके एरिया पे हुई है, कितना यहाँ पर बरसात हुआ है। ओके, अब इसके अलावा इंडिया जो डेटा कलेक्ट आता है या फिर जो डेटा है रेनफॉल का, वो सुबह साढ़े आठ बजे कलेक्ट किया जाता है। ठीक है, सुबह साढ़े आठ बजे कलेक्ट किया जाता है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं in India, in India data of rainfall, data of rainfall is collected 8:30 AM, मतलब सुबह के साढ़े आठ बजे ही इस डेटा को कलेक्ट किया जाता है। ये एक फिक्स टाइम भी है इसका। ठीक है, अगर कभी भी एग्जाम में हो सकता है कि आपसे छोटा मोटा ये क्वेश्चन कहीं पर पूछ लिया जाए कि भाई कितने बजे मेजर करते हैं इंडिया में रेनफॉल को, तो भाई वो मेजर किया जाता है सुबह साढ़े आठ बजे। जितने भी भारत के अंदर Rain_Gauge स्टेशन है, जितने भी जगह पे Rain_Gauge लगा हुआ है, उन सभी के सभी Rain_Gauge से जो मेजरमेंट करते हैं हम, वो मॉर्निंग में साढ़े आठ बजे किया जाता है। ठीक है, अब इसके अलावा कैसे करते हैं भाई, ये देखो, ये मेजरमेंट कैसे करके लिया जाता है कि जो आपकी 24 घंटे में बारिश होती हो, data collected in, data collected in 24 hours, कि 24 घंटे में आपका जो डेटा कलेक्ट हुआ है बारिश का, उसे आपका कहा जाता है डेली रेनफॉल। ठीक है, डेली रेनफॉल। इसके अलावा जो आपका डेटा कलेक्ट किया जाता है एक साल में, data collected in last one year, कि पिछले एक साल में जो डेटा कलेक्ट हुआ है हमारा, ठीक है, वो हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाएगा एनुअल रेनफॉल, एनुअल रेनफॉल, ठीक है। इनका मतलब अगर हिंदी में समझे तो ये है कि भाई जैसे आपने कहीं पर Rain_Gauge लगा रखा है, Rain_Gauge जो है वो गेज होता है एक तरह का जो मेजर करता है किसको, बारिश को। आपने कहीं पर उसे लगा रखा है तो उसका तो काम क्या है, बारिश के पानी को इकट्ठा करके और मेजर करने का। तो जो 24 घंटे में जितना पानी आपका कलेक्ट होता है और 24 घंटे में जितनी बारिश हुई उसे कैसे नापते हैं कि भाई जो पानी आपका 24 घंटे में इकट्ठा हो गया उसे नाप लेते हैं और फिर कह देते हैं भाई ये डेली की रेनफॉल है, जो रोज की बारिश हो रही है वो इतनी इस एरिया में हो रही है। इसके अलावा जो एक साल का पूरा डेटा होता है कि जैसे मान लो आपने Rain_Gauge को लगा के रख दिया और एक साल के बाद में आपने नापा कि एक साल में इतना पानी इसमें आ चुका है, और फिर अगर आप मेजर कर रहे हो तो उसको कहा जाता है आपका एनुअल रेनफॉल, कि भाई बारिश वो साल भर में कितनी बारिश इस एरिया में हो जाती है। जैसे Rajsthan जो है या फिर जो पूरा इंडिया है, इंडिया को एनुअल रेनफॉल के बेस पर ही डिवाइड किया गया है। जैसे Rajsthan की अगर हम लोग बात करना चाहें, ठीक है, तो Rajsthan में जो ये वाला एरिया है, ठीक है, ये यहाँ पर जो रेगिस्तान वाला एरिया है इस साइड का, इतना तो खैर नहीं है, ये जो यहाँ पर है रेगिस्तान का एरिया है, इस वाले रेगिस्तान के एरिया में zero से 25 सेंटीमीटर तक की एवरेज एनुअल रेनफॉल, सॉरी एक एवरेज रेनफॉल यहाँ पर होता है इतना एनुअल रेनफॉल, ठीक है। और जो बीच वाला हिस्सा है यहाँ पर 25 से 50 होता है, फिर 50 से 75, तो इस तरह से करके पूरे इंडिया को भी डिवाइड किया गया है अलग-अलग। तो कहीं पर भी अगर आपको ये लिखा हुआ दिखे भाई कि zero से 25 सेंटीमीटर तक यहाँ बारिश हो रही है, जैसे कभी भी ऐसे अगर लिखा हुआ हो कि इस एरिया में 25 से 50 सेंटीमीटर तक बारिश हो रही है, तो इसका मतलब है भाई कि कब हो रही है बारिश। ये, ये जो 25 से 50 सेंटीमीटर तक की बारिश है ये कब हो रही है? क्या ये एक दिन में हो रही है, एक घंटे में हो रही है, एक साल में हो रही है, या फिर पूरी जिंदगी भर में हो रही है? ये आपकी होती है एनुअल रेनफॉल, ठीक है, कि एक साल में आपके इस एरिया में इतनी बरसात हो रही है, कितनी, 25 से 50 या फिर जो भी डेटा आपको गिवन है वो, ठीक है। तो हमेशा इसको रीड कैसे करना है भाई, आपने बहुत बार पढ़ा होगा मैप के अंदर कि यहाँ पर इस एरिया में 25 से 50 सेंटीमीटर तक बारिश होती है। तो ये 25 से 50 का आपका मतलब होता है कि 25 से 50 सेंटीमीटर एक साल में होगी। ओके, ये एक साल का डेटा होता है आपका, क्लियर है। ऐसे नहीं है कि एक घंटे का हो या फिर एक दिन का हो, ऐसा नहीं होता। ये आपका जो है एनुअल रेनफॉल का डेटा होता है, क्लियर। तो एनुअल रेनफॉल कौन सा वाला होता है कि data collected in last 1 year, पिछले एक साल में जो डेटा हमारा कलेक्ट हुआ बारिश का वो हमारा आ जाता है किसमें, एनुअल रेनफॉल में। और जो 24 घंटे में कलेक्ट होता है वो हमारा आ जाता है किसमें, डेली रेनफॉल में। अब इसके अलावा एक बात और बच जाती है कि data collected in, data collected in last 35 years, last 35 years, तो ये आपका हो जाता है भाई एवरेज एवरेज एनुअल रेनफॉल, ठीक है। 35 साल में जो डेटा कलेक्ट हुआ, ठीक है, इसे हम कहते हैं भाई एवरेज एनुअल रेनफॉल। क्लियर? तो ये आपकी कुछ एक चीजें होती है कि आप कैसे करके इनको निकाल सकते हो। जो 24 घंटे में कलेक्ट हुआ वो तो आपका डेली रेनफॉल हो जाएगा, दिन में इतनी बारिश हो रही है। एक साल में जो होगा वो क्या बताएगा कि भाई ये हमारा एनुअल रेनफॉल है, एक साल में इतनी बारिश हो गई। और इसके अलावा जो हमारा डेटा होता है लास्ट 35 इयर्स का, वो हमें क्या बताता है, एवरेज एनुअल रेनफॉल को बताता है। क्लियर? चलो फटाफट से नोट कर लीजिए। और इसके बाद में एक चीज और देख लेते हैं हम कि इंडेक्स ऑफ वेटनेस, या फिर जैसे वेटनेस इंडेक्स हम कह सकते हैं, ये क्या चीज होती है, इसे भी अभी देख लीजिए। वेटनेस इंडेक्स क्या है, इंडेक्स ऑफ वेटनेस। तो हो सकता है कई बार आपसे पूछ भी लिया जाए कोई छोटी मोटी एग्जाम में। तो ये आपका होता है भाई यहाँ पर rainfall of, rainfall in, in a particular year, in a particular year divided by average annual rainfall multiplied by 100। Okay, so ये आपका होता है भाई इंडेक्स ऑफ वेटनेस, कि वेटनेस का इंडेक्स आपका कितना निकल करके आएगा। तो उसे निकालने के लिए आपका ये फॉर्मूला भी होता है। तो ये तो हो गई भाई हमारी कुछ एक Basic चीजें जो हमें पता होनी चाहिए कि भाई डेटा जो है बरसात का वो कितने बजे कलेक्ट किया जाता है, सुबह 8:30 बजे किया जाता है। 24 घंटे में जो हुई वो डेली रेनफॉल कहलाती है। एक साल में जो हुई वो एनुअल रेनफॉल, जो 35 साल में हुई वो एवरेज एनुअल रेनफॉल। अब इसके बाद में देख लेते हैं हम Rain_Gauge के बारे में। ओके, कि Rain_Gauge हमारे क्या होते हैं और कैसे करके ये Rain_Gauge हमारे काम करते हैं और क्या हमें इनसे मिलता है। ओके, तो फटाफट से इसको नोट कर लो भैया, फिर स्क्रीनशॉट ले लो और फिर स्टार्ट करते हैं अपन Rain_Gauge के बारे में। और Rain_Gauge को बड़े ही अच्छा टॉपिक है, मुझे तो खैर अच्छा लगता है, आपको पता नहीं कैसा लगेगा। भाई 8:30 बजे ही क्यों करते हैं, इसका रीजन भाई 8:30 का कोई रीजन नहीं है, ठीक है, इसका कोई रीजन नहीं है। इसका रीजन ये भी मान सकते हो भाई कि सुबह के टाइम पर अगर डेटा कलेक्ट करते हैं ना, तो उसमें पता है क्या होता है, सुबह आपने 8:30 बजे अगर कलेक्ट कर लिया तो इसमें कौन सा वाला होता है, सुबह 8:30 से और अगले दिन फिर सुबह 8:30 बजे तक का। तो अगर आप कर रहे हो तो फिर सुबह 8:30 बजे वाले में आपका जो पूरे दिन भर का डेटा है वो भी आ जाता है और पूरी रात भर का डेटा भी आ जाता है, ठीक है। और सुबह का टाइम है इसलिए कर लेते होंगे क्योंकि सुटेबल रहता है टाइम, इसीलिए 8:30 बजे ही कलेक्ट किया जाता है।
अब लोगों ने इसके लिए अलग अलग रीजन निकाल दिए कि सुबह सुबह एनवायरमेंटल कंडीशंस वैसी होती हैं, सुबह सुबह वैसी होती हैं, लेकिन वो कोई भी सही रीजन नहीं है। सही रीजन यही है कि कोई ना कोई टाइम तो फिक्स रखना था ना डेटा कलेक्ट करने का, क्योंकि डेली जो डेटा कलेक्ट होता है इंडिया में उसमें हर चीज का एक अलग अलग टाइम है, ठीक है। जैसे जो और चीजें होती हैं, जैसे मान लो जो प्रेशर मेजरमेंट होता है, इन चीजों में भी एक अलग अलग टाइम होता है। तो बारिश के लिए भाई साढ़े आठ बजे का है। क्या कह रहे हो अमृतलाल जी? चलिए बहुत अच्छी बात है कि ड्यूटी पे भी लाइव क्लास ले रहे हो, ठीक है। फटाफट से इसको नोट कर लो भाई, या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। और फिर अब हम लोग आगे डिस्कस कर लेते हैं टाइप्स ऑफ Rain_Gauge। चलिए देखो भाई, जो Rain_Gauge है आपके, उनको मेनली दो तरह से डिवाइड किया गया है। ये जो Rain_Gauge है आपके, ठीक है, Rain_Gauge, दूसरा नाम इसका क्या कह रहे हो, टेलीग्राम पर ग्रुप बनाकर एमसीक्यू स्टार्ट करो। भाई टेलीग्राम पर ग्रुप मैं सोच भी रहा हूं तो बना लेंगे, ठीक है, बना लेंगे भाई। चलिए Rain_Gauge के बारे में हम स्टार्ट कर लेते हैं कि Rain_Gauge जो है ये कैसे काम करता है, कितने टाइप का होता है। तो बेसिकली ये जो Rain_Gauge आपके होते हैं दो टाइप के हमारे होते हैं। एक तो होता है non recording type, recording type, और दूसरा कौन सा होता है, दूसरा आपका होता है रिकॉर्डिंग टाइप, रिकॉर्डिंग टाइप, ठीक है। और इस Rain_Gauge का एक नाम ये भी होता है ओडोमीटर, ठीक है। दूसरा नाम ये भी होता है इसको कई बार ओडोमीटर या फिर गुड मॉर्निंग भाई Abbas ji, very good morning to you, ठीक है। या फिर प्लूवोमीटर भी इसे कई बार कह दिया जाता है, ठीक है। तो ये इसके अलग-अलग नाम भी होते हैं भाई Rain_Gauge के। अब Rain_Gauge जो है वो हमारा दो टाइप का होता है, कौन कौन सा? एक तो होते हैं हमारे नॉन रिकॉर्डिंग टाइप के, एक होते हैं हमारे रिकॉर्डिंग टाइप के Rain_Gauge। और इसके अलावा एक तीसरा Rain_Gauge और चलता है इंडिया में, एक तीसरा और बड़ा ही स्पेशल और सबसे ज्यादा यूज में लिया जाने वाला Rain_Gauge एक इंडिया में चलता है। और ये Rain_Gauge कौन सा वाला होता है कि आज तो रोड पे पानी पानी था, बारिश ढंग की हुई होगी, मतलब एक जो लोग अनुमान लगाते हैं ना अपने अकॉर्डिंग, ओ नेटवर्क प्रॉब्लम आ गई, थोड़ा जल्दी बता दीजिए कि अब थोड़े ना दिक्कत आ रही है कोई नेटवर्क से रिलेटेड। बताओ भाई, अब थोड़े ना दिक्कत है कोई नेटवर्क से रिलेटेड, सब कुछ ओके है तो फिर बता दो एक बार थम्स अप करके कि सब कुछ ओके है, जिससे कि हमें भी तसल्ली मिल जाए थोड़ी सी। ठीक है, बताओ यार जल्दी से। ओके है, चलो भाई ओके है तो फिर आगे बढ़ लेते हैं। देखिए ये जो तीसरा तरीका है ये बड़ा ही अच्छा तरीका लगता है और ज्यादातर लोग ऐसे ही रेनफॉल को मेजर करते हैं। कैसे तरीके से कि यार आज तो है ना मतलब बारिश खूब हुई थी, क्यों क्यों हुई थी भाई बारिश? अरे मैं रोड पे चल रहा था, इतना इतना पानी आ रहा था बाइक के टायर के नीचे, बहुत तेज बारिश थी। या फिर लोग कह देते हैं भाई खेतों में खूब पानी आज भर गया, अच्छी बारिश हुई। या फिर कोई कह देता है यार वो पेड़ टूट करके गिर गया, बहुत तेज बारिश हुई है। तो ये तीसरा और लोकल तरीका है इंडिया में बरसात को मेजर करने का। ये तो दोनों तो हो जाते हैं भाई आपके साइंटिफिक तरीके, ये होता है हमारा देसी तरीका, ठीक है। और ज्यादातर जगहों पर मैंने देखा है कि इस Rain_Gauge के बजाय जो देसी तरीका है ना इंडिया के लोगों का, ये best रहता है। देसी तरीका मतलब best. कैसे कि मान लो ये जो Rain_Gauge है आपका, ये तो किसी एक जगह पर ही लगाया जाएगा ना। मान लो कि आपका पूरा जिला है, जिले में एक जगह पर आपका Rain_Gauge लगा हुआ है, तो ये तो उसी जगह के रेनफॉल को बताएगा ना। और आजकल बारिश पता है किस तरह से होती है कि आपके घर पे हो रही है, पता नहीं पड़ोसी के घर पे हो रही हो या नहीं हो रही हो, ऐसे आजकल बारिश होने लग गई, ठीक है। तो इस चीज का अंदाजा लगाने के लिए ये सबसे अच्छा तरीका भी है, लोकल देसी तरीका है हमारा, ठीक है। लेकिन ये कहीं पढ़ना नहीं है हमें, ये वैसे ही है समझाने के लिए। हाँ हमारे उंगली से नापते हैं, हाँ भाई नापते होंगे उंगली से। हमारे गांव में तो ऐसे ही करके नापते हैं कि भाई आज खेतों में इतना पानी भर गया, बारिश ठीक हुई है। खेतों में पानी नहीं भरा मतलब बारिश अच्छी नहीं हुई, कम पानी भरा तो नाप लेते हैं। या फिर हमारे घर पे तो अलग ही तरीका चलता है, हमारे खुद के घर पे एक अलग ही तरीका है बारिश को नापने का, कि जो पानी है अगर वो हमारे घर पे जो खाली जगह है उसको पार करके निकल गया तो अच्छी बारिश, और अगर पार करके नहीं निकला तो अच्छी बारिश नहीं मानते। और अगर वो पानी गेट को कूद गया तो माना जाता है कि बहुत तगड़ी बारिश हुई है, क्योंकि वो पानी है ना कभी कभार ही कूदता है। जैसे परसों के दिन रक्षाबंधन वाले दिन वो पानी जो है उस गेट के ऊपर से होकर के निकल रहा था, तो उस दिन काफी अच्छी बारिश भी हुई थी। तो हमारे ऐसे करके नापा जाता है। सबका अपना अलग अलग एक तरीका होता है, लेकिन जो साइंटिफिक तरीका है जो सरकार कहती है और जो मौसम विभाग कहता है, वो दो तरह के Rain_Gauge काम में लेता है।
ठीक है, जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, भारतीय मौसम विभाग, वो इन दो तरीके के Rain_Gauge को ही काम में लेता है। एक तो आपके होते हैं नॉन रिकॉर्डिंग टाइप और दूसरे होते हैं आपके रिकॉर्डिंग टाइप Rain_Gauge। तो चलो सबसे पहले भाई पढ़ लेते हैं नॉन रिकॉर्डिंग टाइप Rain_Gauge के बारे में कि जो नॉन रिकॉर्डिंग टाइप के हमारे Rain_Gauge होते हैं ये कैसे होते हैं और क्या इनका काम होता है और क्या इन दोनों में मुख्य डिफरेंस होता है। ठीक है, तो ये जो भैया आपका non recording type Rain_Gauge है ये इंडिया में सबसे ज्यादा काम में लिया जाता है, सबसे ज्यादा काम में इंडिया में यही लिया जाता है। तो इसमें लिख सकते हैं हम लोग कि most commonly used in India. Okay, Bharat में पूरे में यही काम लिया जाता है। कौन सा वाला आपका नॉन रिकॉर्डिंग टाइप। भाई ऑटोमेटिक भी कई बार बोल सकते हो लेकिन नहीं बोल सकते, वैसे ऑटोमेटिक एक अलग चीजें होती हैं। ये जो मेथड है आपके रिकॉर्डिंग और नॉन रिकॉर्डिंग, ये तो भाई आपके पुराने तरीके हैं। आजकल तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक मीटर ऐसे आ गए जो बरसात को यूँ ही नाप देते हैं फटाक से, पता ही नहीं चलता कब बरसात आपकी नाप दी जाए। आप अमेज़न पर, फ्लिपकार्ट पर सर्च करके देख लेना Rain_Gauge के नाम से, आपको इलेक्ट्रॉनिक तरीके के बहुत सारे अलग-अलग तरह के आपको Rain_Gauge मिल जाएँगे। और जो आपका ये है रिकॉर्डिंग और नॉन रिकॉर्डिंग, ये किसी कोने में आपको पड़े हुए देखेंगे। क्यों? क्योंकि आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स का जमाना है, कंप्यूटर बेस्ड चीजें आ चुकी हैं, तो Rain_Gauge भी आपके कंप्यूटर बेस्ड आने लग चुके हैं, जो कंप्यूटर बेस्ड चलते हैं या फिर इलेक्ट्रॉनिक तरीके के, तो वो एक नया तरीका है आपका। ठीक है, लेकिन हमारे जो सिलेबस में है और जो ज्यादातर पढ़ाए जाते हैं वो यही है कि आपके नॉन रिकॉर्डिंग और रिकॉर्डिंग टाइप के Rain_Gauge, इनमें सबसे ज्यादा इंडिया में जो मौसम विभाग काम में लेता है, आज भी मौसम विभाग जो है भारत का, वो non recording type Rain_Gauge को सबसे ज्यादा यूज में लेता है, मोस्ट कॉमनली इन्हीं को यूज लिया जाता है। ठीक है, और ये किस काम में आते हैं भाई? ये टोटल रेनफॉल को शो करते हैं। हाँ, वो एक्यूरेट नहीं होते हैं, ऐसा कह सकते हैं, ऐसा कह सकते हैं कि भाई वो एक्यूरेट नहीं होते, बट अगर आपके घर पे जो बारिश हो रही है उसे तो वो नाप ही सकते हैं, बाकी पूरे एरिया के लिए नहीं कर सकते उनका मेजरमेंट। ओके, चलिए, इसके अलावा ये जो है वो टोटल रेनफॉल को नापता है। It measure, it measure only total rainfall, total rainfall, not the rainfall of particular time, not the rainfall of particular time, particular time, या फिर कह सकते हैं भाई इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल, कि भाई ये जो है ना वो सिर्फ टोटल रेनफॉल को ही बता सकता है। टोटल रेनफॉल का मतलब है कि आपने अपना जो ये, ये मान लो आपका क्या है, Rain_Gauge है, ठीक है, इस तरह का खैर नहीं होता, दूसरे टाइप का होता है, मैं डायग्राम ही बनाने वाला हूँ, लेकिन मान लिया आपने कि आपका Rain_Gauge है, और आपने पाँच घंटे की बरसात को इससे नापना है, ठीक है। तो ये पाँच घंटे में जो बरसात हुई है ना, वो बता तो देगा कि भाई पाँच घंटे में आपकी दस एम एम बारिश हो गई इस क्षेत्र में, इस एरिया में, लेकिन ये नहीं बताएगा कि पहले घंटे में कितनी हुई, दूसरे घंटे में कितनी हुई, तीसरे वाले में कितनी हुई। हो सकता है कि जो पाँच घंटे में बारिश हुई है ये आपकी जो है वो पहले घंटे में कितनी हो, पहले फर्स्ट आवर में ये आपकी हुई हो मान लो zero, दूसरे वाले में कितनी हुई हो फाइव, तीसरे वाले में कितनी हुई हो फाइव एम एम, और चौथे वाले में zero और पांचवे वाले में zero. लेकिन ये तो पूरे को नापेगा ना पाँच घंटे में जो हुई। तो ये जो टोटल रेनफॉल है ये कैसे नापी जाती है भाई, चौबीस घंटे में जो बारिश होती है ना उसे नापता है ये। ऐसा नहीं है कि हर घंटे की अलग अलग बता देगा आपको कि भाई सुबह आठ से लेके नौ के बीच में इतनी बारिश हुई, नौ से दस के बीच में इतनी हुई, ऐसे करके ये नहीं बताता, ऐसे करके ये नहीं बताता आपका नॉन रिकॉर्डिंग टाइप। ये आपको बताता है कि भाई सुबह साढ़े आठ से और अगले दिन सुबह साढ़े आठ बजे तक इतनी बारिश इस एरिया में हुई है। मतलब टोटल रेनफॉल को ये बताता है, रेनफॉल ऑफ पर्टिकुलर टाइम को ये नहीं बताता, इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल को नहीं बताता है। क्लियर आया भाई समझ में कि क्या होता है नॉन रिकॉर्डिंग टाइप? सबसे ज्यादा मोस्ट कॉमनली इसे ही यूज लिया जाता है। अब इसका एग्जांपल कौन सा हो सकता है? साइमन का जो Rain_Gauge है, साइमन साहब जो थे इन्होंने अपना Rain_Gauge बनाया था और यही आजकल इंडिया में सबसे ज्यादा काम में लिया जाता है, ठीक है। साइमन साहब का Rain_Gauge, Simon's rain gauge, okay. तो ये इसका सबसे मोस्ट कॉमन फॉर्म भी है साइमन्स Rain_Gauge. और इंडिया में आपकी जो बारिश मेजर की जाती है उसमें सबसे ज्यादा साइमन का Rain_Gauge ही काम में लिया जाता है। ये जो साइमन साहब थे ये भारत आए थे, ठीक है, और कब आए थे ये मुझे नहीं पता, इन्होंने बस Rain_Gauge अपना बना दिया था। क्यों? क्योंकि इनको लगता था कि यार ये जो घर वाले हैं ना रोज बारिश में मुझे सब्जी लेने के लिए भेज देते हैं, तो उन्होंने सोचा कि यार मैं क्यों ना एक ऐसा ही वो बना दूँ कि मुझे पता चल जाए कि कितनी बारिश हुई है, ज्यादा हुई है, कम हुई है, कितनी हुई है, ठीक है। तो ये साइमन साहब जो थे इन्होंने अपना Rain_Gauge बनाया था। अब इन्होंने कैसा अपना Rain_Gauge बनाया था इसका डायग्राम हम प्रॉपरली बना लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप इन चीजों को नोट करिए या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि डायग्राम वो काफी बड़ा है, काफी अच्छा भी है और बहुत सिंपल है, ठीक है। चलो मलखान मीना जी हंस रहे हैं आप, चलिए हंसना अच्छी बात होती है, ठीक है। मैं तो वैसे भी कहता रहा हूँ, लास्ट में ही कहता हूं मैं इस बात को, तो भाई हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ओके। चलो भाई जल्दी से नोट कर लो इस चीज को, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इरेज कर ही देता हूं।
चलिए साइमन साहब का Rain_Gauge हम देख लेते हैं कि किस तरह का इन्होंने अपना Rain_Gauge बनाया था, ठीक है। खुद तो Rain_Gauge दे के चले गए, पढ़ना हमें पड़ रहा है, नहीं बनाते यार, हमारा देसी तरीका बढ़िया था। चलो साइमंस Rain_Gauge, ठीक है। साइमन साहब ने अपना जो Rain_Gauge बनाया था, इसका डायग्राम मैं आप लोगों के सामने बना रहा हूं, आप भी साथ-साथ बनाते हुए चलिएगा, थोड़ा अच्छा रहेगा। ये सबसे ऊपर इन्होंने लगाया था अपना फनल, फिर यहां रख दी थी एक बॉटल, दूसरे कलर से बनाओ बॉटल को, अच्छा सा डायग्राम बना लेते हैं भाई सजा धजा के, ठीक है, क्योंकि मेरी ड्राइंग भी अच्छी हो जाएगी, आप लोगों को डायग्राम भी थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो भाई आपका हो जाता है सबसे ऊपर लगा हुआ फनल, ठीक है। यहाँ पे आपका यह लगा हुआ रहता है क्या, फनल, जिसे कह सकते हैं हम कि भाई कीप लगी हुई रहती है, ठीक है। और इसका ये जो होता है भाई डायामीटर, ये जो यहां से लेके यहां तक का है, ये आपका होता है 127 एम एम, 127 एम एम। ये क्या होता है फिर आपका एक रिसीवर होता है, रिसीवर या फिर इसे बॉटल कह सकते हो, ठीक है, रिसीवर या फिर बॉटल। अरे ये रिसीवर वो वाला रिसीवर नहीं है, रिसीवर मतलब ऋषि मुनि वाला रिसीवर, ये रिसीवर है जो रिसीव करता है किसको, वाटर को। क्लियर। चलो थोड़ा और आगे का बना लेते हैं इसका पार्ट। अब इसके नीचे इसका एक बेस यहां पर बनाया जाता है कुछ इस तरह से करके, और फिर इसको थोड़ा सा कवर भी कर दिया जाता है। कवर कैसे करते हैं इसको, यहाँ पे नीचे एक कंक्रीट का ब्लॉक इसके नीचे लगा दिया जाता है, ओके। और ये कंक्रीट का जो आपका ये ब्लॉक होता है, ये 60 सेंटीमीटर तो यहां से लेके यहां तक का होता है। भाई मैं इसको ऊपर ही बना रहा हूं, देखो ये होता है आपका 60 सेंटीमीटर यहां से लेके यहां तक, और यहां तक भी आपका होता है ये 60 सेंटीमीटर का, ओके। और ठीक है, यहां तक बनाओ आप लोग।
ये हो जाता है आपका बेस, और ये जो होता है यहाँ से लेके यहाँ तक का, ये होता है आपका टू वन zero एम एम। और क्या रह गया इसमें, और तो कुछ रहा नहीं है। हम्म, हाँ, एक साइड में और बनाना है इसके। साथ के साथ नोट भी करते रहो भाई इसे। ठीक है, ये साइड में एक मेजर करने के लिए होता है, ये पच्चीस पे, ये बीस पर, ये पंद्रह एम एम पर, ये टेन एम एम पर, और ये आपका फाइव एम एम पर। ओके, इनमें एम एम भी लगा लेना लास्ट में। तो इस तरह का कुछ आपका इस साइमन का Rain_Gauge होता है। ठीक है, और एक बात और लिख लीजिएगा, ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक होता है, ये आपका होता है टू zero थ्री एम एम, दो सौ तीन एम एम इसकी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की हाइट होती है। क्लियर? तो फटाफट से बनाओ भाई इसे। बना लिया भाई। ये होता है आपका देखो साइमन का Rain_Gauge। अब इसका प्रोसीजर एक बार आप लोग समझ लो भाई, इसका प्रोसीजर किस तरह से होता है, कैसे ये मेजर यहाँ पर किया जाता है। देखो समझ लेना थोड़ा सा। नहीं टू थ्री zero नहीं होती भाई, टू zero थ्री होती है। ठीक है, और ये अलग-अलग साइज की भी हो जाती है कई बार, हंड्रेड, टू हंड्रेड से लेकर के और थाउजेंड, अलग-अलग कैपेसिटी की यहाँ पर ये बॉटल लगा दी जाती है। जो आजकल के नए वाले आते हैं साइमन के Rain_Gauge, उनमें ये बॉटल जो है इसकी कैपेसिटी भी अलग-अलग होती है। Morning Kamal Kishore ji, very good morning. अब देख लो, बना लिया हो तो ठीक है, नहीं तो इसका प्रोसीजर पूरा समझ लीजिए कैसे करके यहाँ पर मेजर किया जाता है। ठीक है, देखिए ये ऊपर यहाँ पे आपकी लगी हुई रहती है क्या, फनल या फिर इसे कीप कह सकते हो। अब मान लो ऊपर से बारिश हो रही है, यहाँ से ऊपर से आपकी बारिश होना स्टार्ट हुई, बारिश होगी कहाँ पे आएगी, यहाँ पर ऊपर, ठीक है, यहाँ पे मान लो आ गई। यहाँ पे आने के बाद में क्या होगा, इस कीप के थ्रू, ये जो कीप है आपकी जो फनल लगी हुई है, इसमें होकर के पानी कहाँ आएगा, नीचे रिसीवर में। अब मान लो आपके रिसीवर में पानी यहाँ तक भर गया, आपका जो पानी है वो कीप के थ्रू आ रहा है, ऊपर जो फनल आपने लगाया हुआ है कितना 127 mm, जिसका क्या है डायमीटर। इस फनल के थ्रू आपका जो वाटर है, जो रेन वाटर है, वो आपका कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, फिर यहाँ से निकल करके और नीचे की तरफ आगे यहाँ पे कलेक्ट हो गया। अब मान लो धीरे धीरे करके ये कलेक्ट हो रहा है, पूरे दिन भर बारिश हुई, रात में भी बारिश हुई, और आपने लास्ट में जाकर के देखा कि भाई इतना पानी यहाँ पर भर चुका है इस वाली डेंसिटी बॉटल में। सॉरी, ये जो है आपका रिसीवर है, बॉटल है, ठीक है, ये ब्रास मेटल की एक बॉटल होती है, ब्रास मेटल या फिर जिंक मेटल की भी। तो ये इस बॉटल के अंदर मान लो आपका जो पानी है वो यहाँ तक भर गया, ठीक है। आप क्या करोगे, सुबह साढ़े आठ बजे, सुबह साढ़े आठ बजे बजते ही पहले तो चाय वाय पी और चाय पी करके चले गए इस बॉटल को निकालने के लिए। आपने क्या किया, <clears throat> जाकर के इस बॉटल के अंदर कैसे मेजर करोगे, कैसे मेजर करोगे भाई, ये जो लगा हुआ है यहाँ पर, ये स्केल टाइप का जो बना हुआ है, इस वाले को इसके अंदर इमर्स करके और फिर देखा जाता है कि कितना आपका यहाँ पर कलेक्ट हुआ। मान लो ये जो है इसमें रीडिंग आपकी आती है यहाँ तक, यहाँ तक मान लो आपकी रीडिंग आ गई, तो आप क्या कहोगे कि भाई पानी कितना भर गया इसके अंदर, 15 एम एम, मतलब कि पिछले 24 घंटे के अंदर आपकी जो बारिश है वो कितनी हुई है, 15 एम एम बारिश हुई है। या फिर अगर मान लो कि ये जो पानी है वो यहाँ तक भरा, तो क्या कहोगे कि भाई पिछले 24 घंटे में आपकी 20 एम एम बारिश हुई है। या फिर कैसे क्या कहोगे कि भाई पिछले पच्चीस, सॉरी पिछले 24 घंटे में 25 एम एम आपकी बारिश हुई है। मतलब जितनी भी इसके ऊपर रीडिंग आपकी आती हो वही आपकी क्या हो जाती है, रेनफॉल बता दिया जाता है भाई टोटल रेनफॉल यहाँ पर इतना हुआ है, ठीक है। तो आया समझ में ही कैसे मेजर करते हैं इस वाली बॉटल की हेल्प से, ठीक है। ये रिसीवर का काम करती है बस बॉटल, आप चाहो तो इसको घर पे ही बना सकते हैं। घर पे कैसे बनाना है समझ लो, ठीक है। Rainngaugage बनाना भी सीख लेते हैं, कैसे करना होगा भाई। सबसे पहले तो एक बॉटल लेना, डिपेंड करता है बॉटल किस चीज के ले रहे हो, ठीक है। कहीं पता चले कि भाई मदिरा की बोतल उठा के ले आए कहीं से, ठीक है, और मदिरा की बोतल को आपने लगा दिया। लेकिन मान लो कहीं आपकी पानी की बोतल है, ये बिसलेरी वाली आपकी बोतल जो आती है पानी की, वो आपने लगा दी यहाँ पर। 5 लीटर वाली जो बोतल आती है ना वो कुछ ऐसी ही दिखती है, ठीक है। 5 लीटर की जो पानी की बोतल होती है वो इतनी बड़ी होती है, उसको लगा दो, उसके ऊपर फिर एक कीप लगा दो। लेकिन ध्यान रखना भैया, जो फनल होता है, जो कीप होता है, इसका जो डायामीटर है वो 127 एम एम होना चाहिए। और ला करके इसको अपने घर की छत के ऊपर, 60 सेंटीमीटर बाय 60 सेंटीमीटर, 60 बाय 60 का ही कोई ब्लॉक लेना कंक्रीट का, और उसके ऊपर फिर इसको रख देना। और 24 घंटे के बाद में फिर आप देखोगे तो बॉटल के अंदर जो पानी कलेक्ट हुआ है, इसे आप चाहो तो स्केल से भी मेजर कर सकते हो। जो आपका स्केल होता है ना छोटा वाला, इससे भी मेजर कर सकते हो, और फिर देख लेना भाई कितनी बारिश आपके एरिया में हुई है, पता आपको चल जाएगा। ठीक है, तो ये डायग्राम फटाफट से बना लीजिए, और ये आपका साइमन का Rain_Gauge होता है। अब कुछ इसके बारे में बातें हम लिखनी है, वो डायग्राम आप बनाइए और फिर इसके बारे में वो बातें भी हम लिख लेंगे। हाँ, और एक बात और ध्यान रखनी होती है यहाँ पर कि अगर मान लो पास में कोई ऑब्जेक्ट है, पास में अगर मान लो कोई ऑब्जेक्ट है दूसरा, जैसे यहाँ पे मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट आपका रखा हुआ है, इस तरह से करके आपका ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ऑब्जेक्ट मतलब कोई भी चीज आपकी हो सकती है। इस ऑब्जेक्ट की मान लो हाइट कितनी है, एच हाइट का ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखा हुआ है, तो कितनी डिस्टेंस पर आपको Rain_Gauge को लगाना है, यहाँ से ये लगाना होता है आपको टू एच डिस्टेंस पर, मतलब जितनी ऑब्जेक्ट की हाइट है ना उससे दुगनी दूरी पर आपको हमेशा Rain_Gauge को लगाना होता है। और जिस जगह पे आपका Rain_Gauge लगाया जाता है उस जगह को कहा जाता है Rain_Gauge स्टेशन। तो फटाफट से भाई नोट करो इसको, और अगर डायग्राम बना लिया हो तो बता दीजिए, अदरवाइज स्क्रीनशॉट ले लो, सबसे best यही रहेगा कि इस डायग्राम का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाद में बनाते रहिएगा आराम से। हम्म, हम्म। कब का बना गया डायग्राम? चलो कब का बन गया तो फिर ठीक है, जिन्होंने नहीं बनाया वो स्क्रीनशॉट ले लो भाई। चलिए अब आगे देख लेते हैं इसके बारे में, जो हमने ये सब कुछ बनाया है इसे लिख भी लो, ठीक है, कि भाई सबसे ऊपर तो क्या लगा रहता है आपका, एक कीप लगी हुई रहती है, फनल लगा हुआ रहता है, कितना इसका डायमीटर होता है, 127 एमएम इसका डायमीटर होता है। नीचे फिर रिसीवर लगा हुआ रहता है, एक बॉटल होती है, ठीक है, जो आपकी 203 की हाइट पर होती है। इसके अलावा जो पानी आता है तो वो इसके अंदर बढ़ जाता है और फिर उसे मेजर कर लिया जाता है। लेकिन लिख लेते हैं इन सभी बातों को, नहीं तो फिर कहोगे कि लिखवाया नहीं। ठीक है, लिख लीजिएगा। On the top of Rain_Gauge, of the top of Simon's Rain Gauge, A funnel having diameter, साथ साथ लिखते भी रहना भाई क्योंकि इसमें समझ आने वाला कुछ भी नहीं है। Diameter 127 mm is fix with a bottle, bracket में लिख लीजिएगा रिसीवर, ठीक है। एक बॉटल के साथ में इस फनल को ऊपर लगा दिया जाता है, ठीक है। The base of, the base of this receiver enlarge up to, enlarged up to 210 mm, कि जो इसका बेस होता है नीचे वाला उसे इनलार्ज किया जाता है 210 mm तक। इस तरह से जो हमने कर रखा था ना नीचे ये वाला 210, तो ये आपका होता है बेस को इनलार्ज कर रखा है आपने कितना, 210 mm तक। क्लियर? चलो कुछ और बातें भी आगे की लिख लेते हैं। तीसरी बात ये भी लिख लेना कि rain gauge stations, rain gauge stations located in open areas, कि भाई जो आपका Rain_Gauge स्टेशन है ना ये कहां पे बनाया जाता है, ये बनता है आपका एक ओपन एरिया में, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट हम लिख सकते हैं the rain water, the rain water collected in, collected in bottle is measured by, is measured by, measured by graduated, graduated measuring glass, measuring glass having accuracy, accuracy up to 0.1 mm, ठीक है। वो जो हमने बनाया था ना साइड में डायग्राम जिसमें वो ग्लास का बना हुआ था, जिसपे रीडिंग्स लिखी हुई थी, उसकी एक्यूरेसी आपकी कितनी होती है, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है भाई। उसकी एक्यूरेसी आपकी होती है 0.1 mm, मतलब अप टू 0.1 mm वो एक्यूरेट होता है कि 0.1 mm से ज्यादा का यहां पर डिफरेंस कभी भी नहीं आ सकता, कभी भी नहीं आ सकता। एक बात मैं बोल रहा हूं, 0.1 mm से ज्यादा का डिफरेंस आपका कभी भी नहीं आ सकता है। ओके, और जो यहां से मेजरमेंट आता है accuracy up to 0.1 mm and this measured rain water This measured rain water is the total rainfall, ठीक है। आया भाई समझ में कि जो आपका इससे मेजर करते हैं हम, ये जो ग्रेजुएटेड ग्लास होता है आपका जिसकी एक्यूरेसी पॉइंट वन एम एम तक होती है, इससे जो वाटर हम मेजर करते हैं वो आपका क्या कहलाता है भाई, टोटल रेनफॉल कहलाता है, ठीक है। अब इसके अलावा एक बात और लास्ट में जो मैंने अभी आपको बताई थी कि the distance of rain gauge, सबसे नीचे नीचे लिख लीजिएगा, the distance of rain gauge, the distance of rain gauge from nearby object, nearby object, कि जो आपके नजदीकी ऑब्जेक्ट है जो नियर बाय में, इससे कितनी डिस्टेंस आपके Rain_Gauge की होनी चाहिए। तो भाई ये आपकी होनी चाहिए distance equals to two H, distance equals to two H. और यहाँ पर ये एच आपका क्या होता है, एच आपका होता है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। तो इस बात को भी लिख लीजिएगा, एच आपका होता है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये जो छोटी छोटी सी बातें हैं ना, यही आपसे एग्जाम में पूछी जाएँगी। ये बड़ा वाला जो पूरा इसका प्रोसेसर है ये आपसे नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में भाई कैसे आपका जो साइमन Rain_Gauge है वो वर्क करता है, कैसे क्या करता है, नहीं पूछा जाएगा। आपसे क्या पूछ लेगा, जैसे पूछ लिया भाई बताओ कि जो बॉटल है, सॉरी जो फनल है, इसका कितना डायमीटर आपको लेना होता है, इसके अलावा जो बेस है वो आपका कितना होता है, इसके अलावा एक्यूरेसी आपकी कितनी रहती है जो मेजर करने वाला है इसकी, इसके अलावा डिस्टेंस कितनी रख सकते हैं किसी ऑब्जेक्ट से, ठीक है। तो ये सारी बातें आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा तो कहीं से ये नहीं पूछेगा आपसे भाई कैसे मेजर करते हैं बताओ, पूरा प्रोसीजर आपसे नहीं पूछेगा। क्लियर? तो ये हो जाता है आपका नॉन रिकॉर्डिंग टाइप का Rain_Gauge। अब सेकंड इसके बाद में हम लोग पढ़ने वाले हैं रिकॉर्डिंग टाइप Rain_Gauge। जो रिकॉर्डिंग टाइप के होते हैं उनमें क्या ऐसी खास बात होती है, उनमें क्या हीरे लगे रहते हैं ऐसे। जल्दी से नोट करो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। नोट कर लिया हो तो भाई बता दो एक बार, क्योंकि आज टॉपिक हमारे काफी सारे हैं और टाइम जो है वो आपका एक लिमिटेड ही रह सकता है, तो इसीलिए भाई आज थोड़ा जल्दी भी चलना पड़ेगा। चलो स्क्रीनशॉट ले लेना भाई, किसी ने नहीं लिखा हो तो, क्योंकि मैं इरेज कर रहा हूँ इसे।
अब ये जो रिकॉर्डिंग टाइप का आपका Raingauge होता है, ये आपका टोटल रेनफॉल के साथ साथ इंटेंसिटी को भी बताता है, ठीक है। टोटल रेनफॉल के साथ में आपकी इंटेंसिटी जो है बरसात की, इसे भी बता देता है, तो इसीलिए इसे अच्छा माना जाता है थोड़ा सा इससे, लेकिन एक्यूरेसी इतनी नहीं आ पाती, इसलिए काम में थोड़ा कम लेते हैं। रिकॉर्डिंग टाइप Raingauge, जल्दी से भाई नोट करना स्टार्ट करिए। इसका हम डायग्राम बना लेते हैं सबसे पहले तो भाई रिकॉर्डिंग टाइप का जो Raingauge है वो आपका किस तरह से दिखता है, ठीक है। इसे इंटीग्रेटेड Raingauge भी आपका कई बार कह दिया जाता है, तो ब्रैकेट में लिख भी लेना इंटीग्रेटेड Raingauge। अब इसका डायग्राम मैं बना रहा हूं, आप लोग भी साथ-साथ बनाते रहिएगा। इसमें क्या करते हैं भाई, आपका जो एक साइड का कॉर्नर होता है, ये जो आपका एक साइड का कॉर्नर है इस बॉक्स का, ये जो बॉक्स है आपका, मैं थोड़ा अलग कलर से बना देता हूं, आपको बॉक्स क्लियरली दिख जाएगा। ये जो आपका बॉक्स होता है, इसके एक साइड पर तो क्या बना देते हैं, आपका बना दिया जाता है भाई फनल, ठीक है। एक तरफ तो क्या लगा दिया आपने, यहाँ पे फनल लगा हुआ रहता है। फनल किस तरह से लगता है देख लो, कुछ इस तरह से करके आपके फनल को लगा दिया, ठीक है। तो एक साइड तो क्या लग गया आपका, फनल लग गया। दूसरे वाली तरफ क्या लगाते हैं, एक ड्रम लगा हुआ रहता है। ड्रम मतलब किस तरह का ड्रम होता है, पानी का ड्रम नहीं होता भाई, ये थोड़ा सा अलग तरह का एक ड्रम होता है, कुछ ऐसा करके इसको बना सकते हैं। ये आपका हो गया भाई एक रोटेटिंग ड्रम, ठीक है। इस ड्रम का काम होता है कि रोटेट होता रहता है, घूमता रहता है ये, ठीक है। और कितने बार घूमता है, 24 घंटे में एक बार आपका ये ड्रम घूम जाता है। अब ये जो आपका ड्रम है, इसका तो काम क्या है, घूमता रहने का, ठीक है। तो इस पे लिख सकते हैं हम लोग क्या है, ये एक ड्रम होता है, ठीक है, जो कितने बार रोटेट करता है, रोटेट once in 24 hour, कि 24 घंटे में ये एक बार आपका ड्रम जो है वो घूम जाता है। अब काम क्या होता है भाई इस ड्रम का, देखिए इस वाले ड्रम के ऊपर आपको एक ग्राफ पेपर लगाना होता है। इस ड्रम के ये भाई ऐसा नहीं होता, आपको यहाँ पे दिखने में रेक्टेंगुलर दिख रहा होगा, लेकिन हकीकत में होता कैसा है, ये एक सिलेंडर की तरह दिखता है, ठीक है। ये ड्रम जो है वो सिलेंडर की तरह दिखता है, जिसके चारों तरफ एक ग्राफ पेपर को लपेट दिया जाता है। कैसे करके लपेटते हैं भाई ग्राफ पेपर को, कुछ ऐसे करके। एक जो ग्राफ होता है हमारा, इसे इसके चारों तरफ लपेट दिया जाता है। तो ये भाई मैंने लपेट दिया इसके चारों तरफ ग्राफ पेपर को, ठीक है। तो इसके बारे में लिख लीजिएगा, ये क्या है आपका एक ग्राफ पेपर, मैंने ग्राफ पेपर, और हिंदी में लिख लेना, ये लपेटा हुआ है, याद रह जाएगा अच्छे तरीके से कि ग्राफ पेपर क्या है, लपेट रखा है इसके चारों तरफ। ओके, अब क्या करते हैं, इसके बाद में यहाँ पर एक फ्लोट आपका प्रोवाइड होता है, एक फ्लोट आपका प्रोवाइड करवाया जाता है यहाँ पर, किस तरह का, कुछ ऐसे करके। ये आपका हो गया भाई फ्लोट, ठीक है। ये आपका हो जाता है यहाँ पर फ्लोट। इसको थोड़ा सा डार्क कर लीजिएगा यहाँ पर, जिससे कि आपको समझने में दिक्कत ना हो, ठीक है। इसको कहा जाता है आपका फ्लोट, ठीक है। डायग्राम बनाते हुए चलिएगा, साथ साथ आपको सारी बातें समझ में आती रहेंगी। ये आपका भाई यहाँ पर लगा हुआ रहता है फ्लोट। अब ये फ्लोट में जो ये वाली जगह होती है यहाँ पर, इसको मैं अलग कलर से बना रहा हूं थोड़ा सा। ये जो जगह होती है यहाँ पे मैंने ब्लू कलर का एक टिक बना रखा है, और ये ब्लू कलर के टिक का आपका क्या मतलब है, ये होता है आपका पिन पॉइंट। ये क्या होता है आपका पिन पॉइंट, जिसमें क्या होता है, पेंसिल लगी हुई रहती है, ठीक है। एक पेंसिल आपकी इस पिन पॉइंट पर लगा दी जाती है। यहाँ पे क्या होता है, एक पेंसिल इस तरह से करके आपकी लगी हुई रहेगी। ओके, फिर इसका प्रोसीजर आपको अभी थोड़ी देर में पूरा समझ में आ जाएगा कैसे करके वर्क करता है। फिर साइड में आपका एक सिफोन भी लगा दिया जाता है, ठीक है। और ये सिफोन आपका किस तरह का होता है, बड़ा ही आसान सा होता है, ठीक है। यहां से इसको कनेक्ट कर दिया जाता है।
ठीक है, ये आपका हो गया फ्लोट, इसे कहते हैं आपका एक सिफोन ये होता है। इसका काम क्या होता है सिफोन का? जो एक्स्ट्रा पानी है, पानी को बाहर निकालने का इसका काम होता है, पानी को बाहर निकालने का काम करता है। ठीक है, पानी को बाहर निकालने के लिए ये क्या होती है आपकी फनल आपने लगाई रखी है, जो फनल है कीप है। ठीक है, ये भी आपकी कितनी होती है, 127 mm की होती है। क्लियर? तो नोट करो भाई से जल्दी से और फिर समझ लेते हैं कि अभी काम कैसे करेगा। ये होती है आपकी फ्लोट रॉड और ये होता है आपका बॉक्स, ये पूरा एक डब्बा होता है। अब समझते हैं भाई देखो कैसे करके ये काम करता है। थोड़ी देर के लिए लिखना बंद करो प्लीज, ठीक है, समझते हैं। देखिए ये आपका पूरा एक बॉक्स होता है इस तरह का। इस वाले बॉक्स में आपने क्या कर रखा है, एक साइड पर तो क्या लगा रखा है, अपना फनल लगा रखा है। इस फनल का आपका काम क्या होगा, इस फनल का काम होगा भाई ऊपर से जो बारिश हो रही है, जो बरसात हो रही है, इस बरसात के पानी को लेकर के और यहाँ पे भरने का। ठीक है, अब मान लो आपकी बारिश हुई, ये यहाँ से पानी आया, ठीक है, ये पानी आपका यहाँ से होता होता कहाँ पहुंचेगा, आखिरकार इस पानी को पहुँचना तो कहाँ पर है, यहीं पे तो पहुँचना है इस पानी को भाई, लास्ट में तो कहाँ पहुंचेगा, यहीं पे जाकर के तो पहुँच जाएगा पानी। अब मुझे एक बात बताओ, जैसे ही आपका ये पानी यहाँ पे नीचे जाएगा तो क्या आपका ये फ्लोट जो है वो ऊपर की तरफ उठेगा या नहीं उठेगा? जैसे मान लो आपका फ्लोट जो है पहले यहाँ पे था, पहले आपका फ्लोट यहाँ पे था, आपने क्या किया, इसके अंदर पानी और बढ़ दिया, तो क्या करेगा, ये जो आपका फ्लोट है ये ऊपर की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देगा। ठीक है, इस तरह से करके ऊपर की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देगा। जब आपका ये पूरा फ्लोट ऊपर बढ़ा तो मुझे एक बात बताओ, क्या ये जो आपका पिन पॉइंट है क्या ये भी ऊपर बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? ये जो पिन पॉइंट लगा हुआ है यहाँ पे आपका, इस पिन पॉइंट पे आपने क्या कर रखा है, एक पेंसिल को ऐसे करके लगा रखा है। ठीक है, इस पेंसिल का काम है ऐसे रहने का। यहाँ पर ये क्या है, सिलेंडर एक लगा हुआ है, एक ड्रम लगा हुआ है, और ये ड्रम जो है वो आपका घूमता रहता है। कैसे करके घूमता है देख लो, ये हो गया मान लो आपका ड्रम, या फिर ये मान लो ड्रम, ठीक है, ये आपका हो गया ड्रम। इसके चारों तरफ आपने क्या कर रखा है, एक मैं बना ही देता हूँ इसके चारों तरफ आपको ग्राफ आपको समझ में ढंग से आ जाएगा। ठीक है, समझ ही लेते हैं इसको भाई कैसे ये काम करता है। इस पर ड्रॉ करने में भी दिक्कत नहीं आती ज्यादा।
ठीक है, ये देखो कुछ इस तरह का आपको दिखेगा। ये मान लो आपने ग्राफ पेपर इस पर चिपका रखा है, ओके, ये जो दिख रहा है ना आपको यहाँ पर, ये इस तरह से करके ग्राफ पेपर इस पे चिपका हुआ है। और ये जो पिन पॉइंट यहाँ पे दिख रहा है, इस पिन पॉइंट पे क्या है, आपकी एक पेंसिल लगी हुई है यहाँ पर इस तरह से करके। अब अगर मान लो ये तो इसका तो काम क्या है, घूमते हुए रहने का, ये तो कैसे घूमेगा आपका, ऐसे करके घूमता रहेगा और 24 घंटे में एक बार पूरा ये घूम जाएगा। क्लियर। अब आपने क्या कर रखा है, यहाँ पर पिन पॉइंट पर एक पेंसिल को इस तरह से करके लगा रखा है, ठीक है, ये पेंसिल आपकी यहाँ पे लगी हुई है। अब मान लो आपका फ्लोट जो है जब ऊपर उठेगा, अगर आपका ये फ्लोट ऊपर उठेगा तो मुझे एक बात बताओ, क्या आपकी जो पेंसिल है वो भी ऊपर उठेगी या नहीं उठेगी? मान लो आपकी पेंसिल इस तरह से करके ऊपर उठी, ठीक है, ऊपर उठी और फिर यूँ करके चलती रही ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ठीक है, इस तरह से करके, क्योंकि अगर पानी की मात्रा इसमें कम ज्यादा होगी तो फ्लोट जो है वो आपका क्या होगा, ऊपर नीचे होता रहेगा। और जब ये फ्लोट ऊपर नीचे होगा तो ये जो पेंसिल है वो इस ग्राफ पेपर पर कुछ इस तरह से करके ड्रॉ कर देगी, ठीक है। ये आपका ग्राफ पेपर था तो यहाँ पर जो ये है ये आपका ड्रॉ हो जाता है और इससे फिर पता लगा सकते हैं भाई कितनी बारिश यहाँ पर हुई होगी, ठीक है। तो ये आपका एक तरीका होता है भाई यहाँ पे बारिश को एक ग्राफ बना करके पता करने का, ठीक है। अब ये पेंसिल ऊपर नीचे क्यों होती रहती है, क्योंकि आपको भी पता है, इतना तो पता ही है कि भाई अगर बारिश होगी तो पानी तो यहाँ पे नीचे आकर के भरेगा, और अगर नीचे आके पानी भरेगा तो सीधी सी बात है यहाँ पे ये डायग्राम आपका ग्राफ जो है वो प्लॉट होगा ही होगा, क्योंकि इसका तो काम क्या है, घूमते हुए रहने का। ड्रम तो क्या है आपका घूमता हुआ रहेगा और पेंसिल जो है वो उस ड्रम के साथ में यहाँ पे कनेक्ट है, तो ये क्या करेगी, पेंसिल कभी ऊपर रहेगी कभी नीचे आ जाएगी, क्योंकि अगर पानी का level बढ़ा है यहाँ पे नीचे तो पेंसिल आपकी ऊपर चली जाएगी, पानी का level अगर कम हुआ तो पेंसिल आपकी कहाँ आ जाएगी, नीचे आ जाएगी। तो ये जो पेंसिल है वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होकर के और इस तरह से करके एक ग्राफ यहाँ पर ड्रॉ कर देती है, एक ग्राफ बना देती है, और फिर इस ग्राफ की हेल्प से हम पता लगा सकते हैं कि भाई कितनी बारिश यहाँ पर हुई। तो बताओ भाई ये समझ में आया या नहीं आया। और इस सिफोन का काम क्या होता है कि जैसे ही पानी आपका यहाँ तक पहुँचा, इस पानी को ये बाहर निकालने का काम कर देता है, ठीक है। तो बताइए भाई समझ में आया या नहीं आया इसका ये पूरा प्रोसीजर आपको, कि जो नॉन रिकॉर्डिंग टाइप का ये जो Rain_Gauge होता है ये किस तरह से करके काम आपका करता है, ठीक है। ये आपका फ्लोट टाइप Rain_Gauge होता है भाई, जो फ्लोट करके और फिर आप कैलकुलेट करते हो। तो बता दो एक बार समझ में आया या नहीं आया। नहीं समझ में आया होगा तो फिर वापस से समझ लेंगे। बताइए भाई, कुछ नहीं होता, फिर से समझा देता हूँ एक बार थोड़ा सा। एक ड्रम यहाँ पर इस तरह से करके लगा रहता है, इस ड्रम का तो काम क्या है, 24 घंटे घूमते रहने का। ये 24 घंटे में एक बार अपना चक्कर पूरा कर लेता है। जैसे अर्थ नहीं होती, धरती भी तो 24 घंटे में एक चक्कर पूरा कर लेती है, जिसकी वजह से दिन रात होते हैं, तो ये भी धरती की तरह ही घूमता रहता है। 24 घंटे में एक बार अपना चक्कर पूरा कर लेगा। फिर यहाँ पे ये जो पेंसिल लगी हुई है, ये पेंसिल ऊपर नीचे होती है। ऊपर नीचे क्यों आती है, क्योंकि जब पानी का level इस बॉक्स में कम या ज्यादा होगा तो ये पेंसिल भी अपने आप ऊपर नीचे उठती रहेगी और नीचे आती रहेगी। और पूरे दिन भर में आपको पता ही है कि भाई कभी तो हो सकता है अगर बारिश ज्यादा हुई, अगर बारिश आपकी ज्यादा हुई तो ये जो आपका पानी है ये ज्यादा बढ़ जाएगा यहाँ पर, और अगर बारिश कम हुई तो पानी कम भरेगा, सीधी सी बात है। अगर बारिश ज्यादा हो गई तो पेंसिल क्या है आपकी ज्यादा ऊपर उठ जाएगी, और अगर पानी कम भरा तो पेंसिल आपकी नीचे रहेगी। और फिर इस तरह से करके एक डायग्राम यहाँ पर ड्रॉ कर दिया जाएगा, एक ग्राफ आपका यहाँ पर प्लॉट हो जाता है। ठीक है, तो सभी लोग बता दो भाई एक बार समझ में आया या नहीं आया, एक बार थम्स अप करके सभी लोग बता दीजिए। जिन लोगों ने बता दिया है उनका मैंने मान लिया, जिन्होंने नहीं बताया वो भी एक बार बता दीजिए, नहीं समझ में आया हो तो बोल दो, फिर से समझ लेंगे एक बार। ठीक है, इस सिफोन का यहाँ पर काम क्या होता है, पानी को बाहर निकालने का, जो एक्स्ट्रा वाटर आपका आ जाता है उसे बाहर निकालने का। फ्लोट का आपका काम होता है ऊपर नीचे होते रहने का। इस ड्रम का आपका काम होता है इस ग्राफ पेपर को घुमाते हुए रहने का। और फनल का आपका काम क्या होता है, इस पानी को कलेक्ट करने का। तो बताओ भाई, सुनील गौड़ जी को समझ में आ चुका है, मोहिनी जी को भी समझ में आ चुका है। ठीक है, ग्राफ पेपर, इसमें एक और लिख लेना, फिक्स ऑन ड्रम। ठीक है, graph paper fix on drum, कि ड्रम के ऊपर आपका फिक्स कर दिया जाता है, लपेट दिया जाता है। ये आपकी फ्लोटिंग रॉड होती है, आपका बॉक्स होता है, फ्लोट होता है, सिफॉन होता है, फनल होता है, और यहाँ पर पिन पॉइंट लगा दिया जाता है। अमृतलाल जी समझ में आ चुका है, सो चलिए ओके। अब देखो ये तो भाई ये इसका डायग्राम हो जाता है, या तो आप इस डायग्राम को ड्रॉ करो या फिर इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेटवर्क से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बफरिंग का कोई इशू नहीं होगा। अगर हो तो भी एक बार बता दीजिए, बफरिंग का इशू अभी नहीं आ रहा है। ठीक है, वो बीच में आ जाता है कभी 10-5 सेकंड के लिए। और भाई लाइक शेयर वगैरह इन चीजों का भी थोड़ा सा ध्यान रखा करो। फटाफट से शेयर कर दो यार, एक बार और शेयर कर दो, क्या जा रहा है। जिन लोगों ने पहले से कर दिया वो एक बार और कर दो। चलो देख लेते हैं भाई इस डायग्राम को कहाँ पर और यूज में लिया जाता है। मैं इसको हटा रहा हूं यहाँ से।
अरे कहाँ चले गए, आ जाओ भाई सभी लोग आ जाओ, शेयर कर करोगे और फिर स्टार्ट करते हैं थोड़ा सा। चलिए भाई कर दिया, चलो मुझे पता चल गया था भाई, क्योंकि लोग जो हैं वो थोड़ी देर के लिए चले गए थे, और जब शेयर करने आप जाते हो ना तो ऐसा ही होता है, यहाँ पे कनेक्टिविटी शो कर देती है कि हाँ कौन कौन गायब हो चुका है, ठीक है, और जो लोग गायब हुए हैं वो शेयर करने के लिए ही हुए होंगे, ऐसा मैं मान सकता हूँ। चलिए तो देख लो भाई, अब ये जो है यहाँ पे ग्राफ किस तरह का बनता है, ये ग्राफ भी एक बार मैं बना देता हूँ, या फिर ग्राफ बनाने से पहले दो तीन कुछ एक चार दो पांच सात पॉइंट हैं, उन पॉइंट्स को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा तो बेटर रहेगा, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट क्या है, recording type, recording type rain gauge indicate total rainfall, indicates total rainfall with intensity of rainfall, with intensity of rainfall, ठीक है। ये दोनों ही चीजों को बताता है भाई हमें। पहला तो किसको बताता है, टोटल रेनफॉल को, और दूसरा हमें इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल। इन दोनों ही चीजों को हमें ये बताता है। कौन सा हमारा जो रिकॉर्डिंग टाइप का रेन गेज है, दोनों ही चीजों को हमें बताने के काम में आता है, ठीक है। तो दोनों चीजों को अगर हमें बता रहा है तो ये तो काफी अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे एक्यूरेसी थोड़ी सी कम इसकी हमें मिल पाती है। अब इसके बारे में भी थोड़ा सा थ्योरेटिकली लिख लेते हैं क्या, it consist, it consist a funnel on one side of, it consist a funnel कितना होता है? 127 mm on one side of box, one side of box and a rotating drum, and a rotating drum, bracket में लिख लीजिएगा रोटेट वंस इन 24 आवर, मतलब 24 घंटे में एक बार ये घूमता है। Consist and a box and a rotating drum on another side of, another side of, another side of किसके होता है भाई, बॉक्स, ठीक है। इसके अलावा a graph paper, graph paper is fix on drum, ठीक है, जो हमारा ड्रम होता है इस पर एक ग्राफ पेपर आपका फिक्स कर दिया जाता है। इसके अलावा और क्या लिख सकते हैं, a float rod, float rod is provided with pin point या फिर पेंसिल लिख सकते हैं, ठीक है। Pencil which moves on, which moves on graph paper, graph paper to plot mass curve, ठीक है, to plot a mass curve of rainfall, ठीक है। अब इसके अलावा यार और तो मैं क्या लिखवाऊं इसकी डेफिनेशन भाई। शिव कुमार जी नमस्कार, नमस्कार, नमस्कार। Shiv Singh ji very good morning, नमस्कार। ओके, अब इसके अलावा इसमें क्या लिखवाएँ, इसमें अगर आप हिंदी में इसकी डेफिनेशन वगैरह लिखोगे रिकॉर्डिंग टाइप की, इसमें कोई मतलब नहीं है। जो पूरा प्रोसीजर था वो प्रोसीजर मैंने आपको समझा दिया और बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही सिंपल सा ये Rain_Gauge होता है, बहुत ही आसानी से हम लोगों ने इसको समझाया अभी। ओके, चलिए इसके बाद में अगर नेक्स्ट हम देखना चाहेंगे कि जो ग्राफ बनता है, जो हमारा ड्रम लगा हुआ था रोटेटिंग ड्रम, उस पर जो ग्राफ पेपर हमारा बनता है वो ग्राफ किस तरह का दिखता है, उस ग्राफ को देख लेते हैं, जो कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आपसे एग्जाम में कई बार हो सकता है कि उस ग्राफ को पूछ लिया जाए, क्योंकि पहले से पूछा हुआ है। बिहार में एग्जाम हुआ था, बिहार में और आंध्र प्रदेश में जेई के एग्जाम थे, वहाँ वो ग्राफ आपसे पूछा गया था कि ये जो ग्राफ है बताओ कि ये कौन से वाले Rain_Gauge से हमारा बन करके आ सकता है, वहाँ पे संभावनाएँ थी बस।
ठीक है, एक्यूरेट है भाई और यूजफुल भी है। हाँ सही बात है, थोड़ा सा एक्यूरेट इसे मान सकते हैं। यूजफुल इसलिए क्योंकि ये रेनफॉल के साथ साथ टोटल रेनफॉल के साथ इंटेंसिटी को भी बता देता है। ठीक है, जो नॉन रिकॉर्डिंग टाइप होता है हमारा वो इंटेंसिटी को नहीं बताता, सिर्फ टोटल रेनफॉल को ही बता पाता है। ठीक है, इसको या तो भाई लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, क्योंकि मैं इरेज कर रहा हूँ उसे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, स्क्रीन नहीं लिखा हो तो मैं इरेज कर रहा हूँ। और फिर इसके बाद देख लेते हैं ग्राफ के बारे में कि जो ग्राफ बनता है आपका वो किस तरह का होता है। देखिए पेंसिल जो आपकी चलती रहती है वो पेंसिल क्या करेगी, आपके ग्राफ पेपर के ऊपर एक कर्व ड्रॉ कर देती है। और किस तरह का वो कर्व ड्रॉ करती है ये बात हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर तो आपने क्या बना रखा है, रेनफॉल, और ये आपका हो गया टाइम के लिए। ये आपका किसको बता रहा है, रेनफॉल को, किसमें, सेंटीमीटर में, और ये आपका बता रहा है टाइम। ठीक है, अब आपने टाइम क्या मान लिया, यहाँ पर तो लिख लीजिएगा इस साइड में zero दो चार छह आठ दस सेंटीमीटर तक। यहाँ पे टाइम लिख लो कि भाई एक तो सुबह साढ़े आठ बजे से ही स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि साढ़े आठ बजे ही बरसात को नापा जाता है, साढ़े आठ बजे से ही स्टार्ट कर लेते हैं ग्राफ को। साढ़े आठ बज गए, साढ़े नौ बजे कितनी बारिश हुई, इसके बाद में साढ़े दस बजे कितनी बारिश हुई, साढ़े ग्यारह बजे आपकी कितनी बारिश हुई, बारह तीस पर आपकी कितनी हुई, एक बज के तीस मिनट पर कितनी हुई और दो बज करके तीस मिनट पर कितनी हुई। ऐसे करके आपका पूरा ग्राफ जो है वो बड़ा सा बन जाता है। लेकिन ये ग्राफ चलता कैसे है, जैसे मान लो आपका जो ग्राफ है वो यहाँ से स्टार्ट हुआ, ठीक है, और कुछ इस तरह से करके आपका पहुँच गया यहाँ तक, और इसके बाद में हो गया बिल्कुल ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन, एक स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो आप क्या कहोगे भाई इस वाले पॉइंट पर, ठीक है, सुबह साढ़े दस बजे क्या था, सबसे ज्यादा बारिश हुई। इसका मतलब क्या दिख रहा है भाई, देखिए एक बात और लिख लेना यहाँ पर कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, अगर आपके ग्राफ में, अगर आपके रिकॉर्डिंग टाइप के Rain_Gauge में कहीं पर भी ये हॉरिजॉन्टल लाइन अगर बन गई तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन किस बात को बताएगी, ये बताती है आपकी, लिख भी लेना कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन अगर आपकी आ जाए कहीं पर भी हॉरिजॉन्टल लाइन, तो ये किस बात को शो करेगी, shows stoppage of rainfall, stoppage of rainfall, कि जो बरसात है आपकी वो यहाँ पर बंद हो गई। इस बात को ही क्या करता है, शो करता है। क्यों शो करता है भाई, देखो आपको पता है कि कुछ इस तरह का हमारा ये दिखता है, ये हो गया आपका यहाँ पर ये फ्लोट, ठीक है, और यहाँ पे हो गया आपका ये ग्राफ, क्लियर, और ये हो गया आपका फ्लोट। अब मुझे एक बात बताओ कि आपने कहाँ से स्टार्ट किया? सुबह साढ़े आठ बजे से। साढ़े आठ बजे मान लो आपकी थोड़ी सी बरसात थी, और इतनी बरसात थी भाई, दो सेंटीमीटर से थोड़ी सी ज्यादा बारिश हुई थी ऐसे करके, ठीक है। इसके बाद में साढ़े नौ बजे थोड़ी और बारिश हुई, साढ़े दस बजे आपकी मैक्सिमम बारिश हुई। साढ़े दस बजे आपकी कितनी बारिश हुई, मान लो ये टेन एम एम तक हुई, सॉरी टेन सेंटीमीटर तक, ठीक है। सुबह साढ़े दस बजे आपकी जो बारिश है वो दस सेंटीमीटर तक हो गई। इसके बाद में क्या हुआ, ये हॉरिजॉन्टल लाइन अगर आ गई तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन का मतलब भाई साढ़े दस बजे तक तो बारिश हुई, साढ़े दस बजे तक अच्छी खासी बारिश हमारे क्षेत्र में हो गई, लेकिन साढ़े दस बजे के बाद में बारिश जो है वो क्या हो गई, बंद हो गई। और ये जो ग्राफ है ना वो आपका यहीं पर अटका रह जाता है। क्यों अटक जाता है भाई ग्राफ? क्योंकि मान लो आपका ये फ्लोट है, यहाँ पे क्या है नीचे साढ़े दस बजे का ग्राफ अगर हम देखना चाहें तो साढ़े दस बजे क्या था, इतना पानी भरा हुआ था और ग्राफ यहाँ पर कुछ ऐसे करके ये ड्रॉ हो गया था, ठीक है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, ये जो आपका साइड में यहाँ पर सिफोन लगा रहता है, ठीक है, इस तरह से करके ये जो है, ये पानी को कब निकालेगा, जब पानी आपका एक्स्ट्रा हो जाए। लेकिन जितना पानी इसके अंदर भरा हुआ है वो तो पानी भरा हुआ ही रह जाएगा ना, और अगर जब ये पानी इसके अंदर भरा हुआ रह गया तो सीधी सी बात है आपका जो ग्राफ है वो सीधा ही बनेगा, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो ये बात भी हमेशा याद रखिएगा कि कहीं पर भी अगर हॉरिजॉन्टल लाइन आ जाए तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन आपकी किस बात को बताएगी, ये आपकी बताती है भाई स्टॉपेज ऑफ रेनफॉल की, जो बारिश है आपकी वो साढ़े दस बजे के बाद में होना बंद हो गई, ठीक है। इस बात को ये लाइन आपकी बताने का काम करती है। रीजन भी समझ में आ गया होगा क्यों करती है, क्योंकि भाई देखो साढ़े दस बजे तक तो थोड़ी थोड़ी सी बारिश हो रही थी, पहले कम थी फिर ज्यादा हुई, तो आपका जो पानी है वो यहाँ तक भर गया। लेकिन अगर ये पानी बाहर नहीं निकल पाएगा तो क्या होगा, पेंसिल तो ड्रॉ करेगी ना ग्राफ को अपने को, क्योंकि पेंसिल का काम क्या है, ग्राफ को ड्रॉ करने का, और पानी अगर यहाँ पे पहले से ही भरा हुआ रह गया, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम आपकी आ जाती है। क्लियर? तो इसीलिए ये जो रिकॉर्डिंग टाइप का Rain_Gauge है आपका, इसमें अगर हॉरिजॉन्टल लाइन आ जाए कहीं पर भी, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन किस चीज को शो करेगी, ये आपकी शो करती है किसे, स्टॉपेज ऑफ रेनफॉल। और अगर मान लो, और अगर मान लो कुछ ऐसा हो गया, कैसा हो गया भाई, ये बात भी देख लेते हैं कि ये जो है आपकी, ये डेढ़ बजे तक तो क्या थी, एक हॉरिजॉन्टल लाइन थी, मतलब बिल्कुल ऐसे सीधे सीधे करके। लेकिन क्या हुआ, एक बज के तीस मिनट के बाद में ग्राफ ये जो है वो फिर से ऊपर उठ गया। तो इसका मतलब क्या है कि भाई सुबह साढ़े दस से लेकर के और डेढ़ बजे के बीच में बारिश नहीं हुई, लेकिन डेढ़ बजे के बाद में बारिश फिर से शुरू हो गई। ये इस ग्राफ का मतलब होता है। तो जैसा भी आपका ग्राफ बने, आपका जरूरी नहीं है हमेशा ग्राफ इसी तरह का बने, डिपेंड करता है आपकी बारिश कितनी हो रही है इस बात के ऊपर, ठीक है। और ये ग्राफ जो है वो कई बार ऐसा भी चल जाता है, यूँ स्ट्रेट लाइन, फिर यूँ एकदम डाउन हो जाता है, फिर बिल्कुल ऊपर आ जाता है, फिर ऐसे करके ये ग्राफ चलता रहता है आपका। ओके, समझ में आया? How many days check recording rain gauge. भाई जो रिकॉर्डिंग टाइप का आपका रेन गेज है, इसको आप पर डे के अकॉर्डिंग चेक करते हो। पर डे के अकॉर्डिंग कैसे, क्यों करना पड़ता है भाई पर डे के अकॉर्डिंग? क्योंकि यहाँ पर जो ग्राफ लगा हुआ है ना, वो चौबीस घंटे में एक बार अगर ड्रम घूम रहा है, जो आपका ड्रम है वो चौबीस घंटे में एक बार घूम रहा है, तो सीधी सी बात है कि जो ग्राफ लगा हुआ है उस पर भी चौबीस घंटे में एक बार आपकी लाइन बनेगी। तो इसके बाद में क्या है ना, ग्राफ को हमें चेंज करना पड़ता है अगले दिन के लिए, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो ग्राफ है वो चौबीस घंटे का बनता है। तो यहाँ पे बारिश भी जो है चौबीस घंटे में ही चेक किया जाता है। इसीलिए तो मैंने कहा था अभी सुबह साढ़े आठ बजे हमेशा चेक करते हैं कि कितनी बारिश इस एरिया में हुई है। क्लियर? चलो अब इसके अलावा और भी टाइप के होते हैं, जैसे आपका वेटिंग बकेट हो गया, टिपिंग बकेट हो गया, ओके। तो ये भी आपके कुछ एक और रिकॉर्डिंग टाइप होते हैं, जैसे वेटिंग बकेट हो गया, तो आपका फ्लोट टाइप है, वेटिंग बकेट भी आपका होता है। क्लियर? इसके अलावा आपका जो है वो टिपिंग बकेट होता है एक, जिसमें टिप टिप करके आपका पानी जाता रहता है। तो ये कुछ और अलग टाइप के हैं, लेकिन इनको हम पूरा डिटेल में जाकर के नहीं पढ़ेंगे। क्लियर? अब इसके बाद में नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहने वाला है भाई नेटवर्क ऑफ रेन गेज। ये जो रेन गेज होते हैं इनका नेटवर्क हम किस तरह से एक बना सकते हैं और कहां पर कितने रेन गेज हमें लगाने चाहिए। तो जल्दी से इसे नोट करो भाई, ठीक है। चलिए, किसी ने अगर नहीं नोट किया हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं इरेज कर रहा हूं इसे, ठीक है। और फिर देखते हैं नेटवर्क ऑफ रेन गेज। क्लास कितने बजे तक चलेगी?
भाई क्लास जो है आपकी वो आप मान सकते हो 11 बजे तक, ठीक है, क्लास आपकी 11 बजे तक चलने वाली है, क्योंकि अभी हमारा देखो हाइड्रोग्राफ बचा हुआ है, हीटोग्राफ बचा हुआ है और Flood Control बचा हुआ है, तो 11 बजे तक आज हमारी क्लास चलने वाली है। कुछ काम है तो यार आप काम कर लीजिए, फिर उसके बाद सेव लेक्चर में देख लेना यहाँ से क्लास को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं भाई, network of rain gauge. Network of rain gauge. अगर Rain_Gauge के हम नेटवर्क की बात करना चाहें भाई, किस तरह का Rain_Gauge का एक नेटवर्क होता है, तो आपको 75 किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में एक Rain_Gauge लगाना पड़ता है। मैं लिख रहा हूं भाई जल्दी जल्दी आप लोग समझ जाइएगा इन बातों को, क्योंकि यहाँ पे अगर समझाने लगूंगा मैं भाई 75 किलोमीटर स्क्वायर एरिया कितना होता है, सबको पता है 75 किलोमीटर स्क्वायर एरिया, ठीक है। इसमें कितना लगाते हैं आपका एक Rain_Gauge लगाया जाता है। अगर आपका एरिया जो है वो 250 किलोमीटर स्क्वायर हो जाए, ठीक है, 250 या फिर कुछ 250 किलोमीटर स्क्वायर हो गया, तो आपको दो Rain_Gauge लगाने पड़ते हैं, ओके। और अगर मान लो आपका एरिया जो है वो 300 किलोमीटर स्क्वायर हो गया, तो यहाँ पर आपको 3 Rain_Gauge लगाने पड़ जाते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे कुछ एक क्राइटेरिया होता है इनको लगाने का, कैसे लगाया जाता है। और अगर 300 किलोमीटर स्क्वायर से ज्यादा है, if area is more than 300 kilometre square, then one, then one rain gauge, one rain gauge is required, is required for each 250 kilometre square area, ठीक है। जैसे अगर मान लो 300 किलोमीटर स्क्वायर तक का आपका एरिया है, तो वहां पर तो आप कितने लगाओगे, 3 Rain_Gauge लगा दोगे। लेकिन अगर मान लो आपका एरिया जो है वो 300 किलोमीटर स्क्वायर से भी बड़ा है, तब आप क्या करोगे, तब आपको एक काम यहां पर करना होता है कि 300 के बाद हमें जितने भी आपका एरिया बढ़ता जाता है, तो हर 250 किलोमीटर स्क्वायर के लिए आपको एक Rain_Gauge और बढ़ाना पड़ जाता है। जैसे 300 के लिए तो आप कितना कर लगाओगे, 300 के लिए आपने लगा दिया भाई 3 Rain_Gauge लगा दिए। अब अगर मान लो आपका एरिया जो है वो 250 किलोमीटर स्क्वायर से और बढ़ गया, मतलब 300 प्लस 250 कितना हो गया, 550 किलोमीटर स्क्वायर, तो यहाँ पे आप कितने लगाओगे, 4 लगाओगे। अब अगर मान लो 250 और बढ़ गया, मतलब कितना हो गया, 800 किलोमीटर स्क्वायर, तो यहाँ पे आप कितने लगा दोगे, पाँच Raingage लगा दोगे। 800 के बाद में अगर आपका कितना हो गया 1050 किलोमीटर स्क्वायर, तो आप कितना लगाओगे, छह लगा दोगे। ऐसे हर 250 किलोमीटर स्क्वायर एरिया अगर बढ़ता है आपका तो आपको एक Raingage और एक्स्ट्रा लगाना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे अगर बारह सौ किलोमीटर स्क्वायर तक का एरिया है तो यहाँ पे आप कितने लगा सकते हो, छह Raingage आपको लगाने पड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको कुछ एक नेटवर्क इनका बनाया जाता है इस तरह से करके। अब ये तो हो गए हमारे इंडिया में। अब जो वर्ल्ड का जो है वो किस तरह का होता है, हाँ रिकॉर्डिंग ही है, ओके रिकॉर्डिंग ही है भाई, रिकॉर्डिंग ही है, क्लियर। अब अगर वर्ल्ड मीटालॉजिक मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की बात हम सुनना चाहें कि नीचे ही लिख देता हूं मैं, according to World Meteorological Organization, ठीक है, जो मतलब विश्व का वो है मौसम विभाग, ठीक है, ये मौसम मतलब जो वर्ल्ड की ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो मौसम के बारे में जानकारियां देती हो वो हमारी कौन सी है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। और इंडिया का कौन सा है अपना, इंडिया का है अपना आईएमडी, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, भारतीय मौसम विभाग, ठीक है। तो ये बात थोड़ी सी आपको ध्यान रखनी चाहिए भाई, भारतीय मौसम विभाग या फिर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। तो ये जो वर्ल्ड का है, वर्ल्ड वाले ने क्या कह रखा है, इन्होंने अपनी कुछ और लिमिट बता रखी है। क्या बता रखा है इन्होंने कि अगर आपका प्लेन एरिया है, for a plain area, for a plain area, या फिर कह सकते हैं भाई मॉडरेट एरिया जो होता है जहां पे आपकी एनवायरमेंटल कंडीशंस मॉडरेट हैं, वहां पे आप कितने Raingage लगाओगे। तो प्लेन एरिया के लिए आपके जो Raingage होते हैं वो लगाए जाते हैं 600 किलोमीटर स्क्वायर पर एक Raingage आपका सफिशिएंट माना जाता है, वन Raingage, ठीक है। 600 किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में आपको एक Raingage लगाना पड़ता है, ठीक है। ये आपके प्लेन एरिया की बात हो रही है, जो प्लेन एरिया है। अब अगर इसके अलावा आपका जो एरिया है वो हिली एरिया हो तो आप कितने लगाओगे, ठीक है। तो इसका भी मैं यहाँ पे ऊपर लिख देता हूं इसके बाद में कि for hilly area, for hilly area मतलब पहाड़ी एरिया के अंदर जहां पे माउंटेन वगैरह आपके होते हो, पहाड़ पर्वत उपस्थित हो, ऐसी जगह पे आप कितना लोगे, हंड्रेड से ढाई सौ किलोमीटर स्क्वायर के लिए आपको कितने लेने पड़ते हैं, एक Raingage लगाना पड़ता है। ये सेकंड पॉइंट लिख लेना इसे, हंड्रेड से और ढाई सौ किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में आपको क्या लगाना पड़ता है, एक Raingage लगाना पड़ता है।
ठीक है, तो ये आपका वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से कुछ दी हुई बातें हैं। अब इसके अलावा जो वाटर की स्पीड होती है कि स्पीड ऑफ फ्लोइंग वाटर, वो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, तो इसके लिए भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ साइड में। ठीक है, speed of flowing water, speed of flowing water is measured by velocity rod, velocity rod, और या तो आप वेलोसिटी रॉड से मेजर करिए या फिर और किससे आप मेजर कर सकते हो वेलोसिटी रॉड के अलावा जो करंट मीटर आपका आता है, वेलोसिटी रॉड और करंट मीटर, ठीक है, इससे आप क्या मेजर कर सकते हो, स्पीड ऑफ वाटर की, स्पीड ऑफ फ्लोइंग वाटर की, जो आपका वाटर फ्लो हो रहा है, चाहे वो आपका रिवर में हो, चाहे वो आपका कैनाल में हो, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में आपका फ्लो हो रहा हो, अगर आपको उसकी वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है फिर उसकी स्पीड आपको कैलकुलेट करनी है, तो आपको या तो वेलोसिटी रॉड का यूज लेना पड़ेगा या फिर करंट मीटर का यूज लेना पड़ेगा। ठीक है, या तो वेलोसिटी रॉड काम में ले लीजिए या फिर आप करंट मीटर काम में ले लीजिए। और इंडिया में ज्यादातर जो है आपका करंट मीटर ही काम में लिया जाता है, तो ये बात भी लिख लीजिएगा, in India mostly current meter is used, कि इंडिया में ज्यादातर की आपकी, ओके, सो ये कुछ एक छोटी छोटी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, स्पीड ऑफ वाटर किससे कैलकुलेट करते हैं, कैसे मेजर की जाती है। इसके बाद में नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं number, optimum number of rain gauge stations, number, optimum number of rain gauge stations, ठीक है, तो नेक्स्ट देख लीजिएगा optimum number of rain gauge stations, ये कैसे करके कैलकुलेट करते हैं भाई, इसको देख लो। इसके लिए एक फॉर्मूला होता है आपका जस्ट सिंपल सा, ये आपका आता है यहाँ पर n equals to C B divided by E का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे जो एन होता है वो वहां पर क्या होता है, number of rain gauge, rain gauge stations. E क्या होता है आपका, ई होता है allowable percentage error, allowable percentage error. और सीबी आपका क्या होता है, ये होता है आपका coefficient of, coefficient of variation, ठीक है। ये आपका होता है कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। अगर इस कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन की मैं बात करना चाहूँ कि भाई ये क्या चीज होती है और कैसे करके इस कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन को हम कैलकुलेट कर सकते हैं, तो इसके लिए भी मैं यहाँ पे साइड में लिख रहा हूँ कि सीबी आपका कैसे करके आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। साथ साथ नोट भी करते रहना भाई। सीबी आपका होता है sigma divided by X bar into hundred. अब यहाँ पे सिग्मा क्या चीज है और ये एक्स बार आपका क्या चीज होता है, इन्हें भी देख लेते हैं। सिग्मा तो आपका होता है यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, और ये जो एक्स बार है आपका ये होता है एवरेज वैल्यू। क्लियर। अब देखो ये तो बात हो गई याद रखने वाली, और इसके अलावा इसकी जो थ्योरेटिकल वैल्यू ली जाती है सीबी की, तो सीबी की आपकी वैल्यू कितनी लेते हैं, ये आपकी वैल्यू होती है भाई पंद्रह से लेकर के सत्तर के बीच में। और जो एक लेते हैं हम सीबी बराबर थर्टी, ये क्या लेते हैं हम मोस्टली यूज लेते हैं, ठीक है, जनरली इसे लेते हैं, तो जनरली टेकन। ओके, तो ये कुछ एक एक्स्ट्रा बातें भी हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। चलो यहाँ पर आपका ये जो है रेनफॉल वगैरह ये कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं Hydrograph, Hydrograph. तो फटाफट से नोट कर लो इस चीज को और फिर Hydrograph और हीटोग्राफ की तरफ चलते हैं कि आपका Hydrograph क्या चीज है, हीटोग्राफ क्या चीज है, और फिर इसके बाद में हमें फ्लड के बारे में भी पढ़ना है। जल्दी से नोट करो भाई। चलिए नेक्स्ट आप लोग अब हेडिंग डाल लीजिएगा रेन फॉल या फिर रन ऑफ, जो कि हम लोगों ने कल ही कंप्लीट कर लिए थे, ठीक है। रन ऑफ मैंने कल आपको बता दिया था भाई रन ऑफ हमारा क्या होता है। रन ऑफ आपका होता है रेनफॉल माइनस लॉसेज, कि लॉस अगर आपके हो जाएँ रेनफॉल में से तो जो अमाउंट आपके पास बचता है वाटर का वो आपका क्या कहलाता है, रन ऑफ। चलिए अब देख लेते हैं Hydrograph के बारे में। नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिएगा Hydrograph, क्योंकि रन ऑफ रेनफॉल ये हम लोगों ने कल पढ़ ही लिए थे तो मुझे नहीं लगता कि वापस से बताने की जरूरत भी है। सो नेक्स्ट आप लोग हेडिंग डाल लीजिएगा Hydrograph। Hydrograph, Hydrograph भाई क्या होता है, देखो Hydrograph कुछ भी नहीं है। एरर कैसे निकालते हैं भाई, एरर जो कैलकुलेट की जाती है वो भी आपको आगे पता चल ही जाएगा कि जो लॉसेज हमारे होते हैं वो हम आगे पढ़ने वाले हैं, आपको वैसे ही पता चल जाना है, ठीक है। जैसे रेनफॉल में भाई कौन कौन सी हमारी एरर आ सकती है यार, मेजरमेंट के टाइम पर जो एरर आती है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है यहाँ पे, कि मेजरमेंट जब आप ले रहे हो तब आपकी कौन सी एरर आ गई, क्लियर। अब देख लेते हैं Hydrograph के ऊपर फोकस करते हैं भाई, Hydrograph जो है वो क्या चीज होता है। Hydrograph जो है आपका वो आपका बनाया जाता है डिस्चार्ज एंड टाइम के बीच में, ठीक है। डिस्चार्ज और टाइम के बीच में अगर आप एक ग्राफ प्लॉट करते हो तो ऐसे ग्राफ को आपका कहा जाता है Hydrograph, ठीक है। अब अगर इसकी डेफिनेशन हम लिखना चाहें, डेफिनेशन क्या हो सकती है, a graph showing variation of, variation of discharge, और ये डिस्चार्ज आपका किसमें होता है, क्यूमैक में, ठीक है। Variation of discharge in cumec, ठीक है, विद टाइम, ठीक है, cumec with time, with time. Time किसमें लेते हैं भाई, आवर में लिया जाता है, at a particular point of a stream, at a particular point of stream, ठीक है। स्ट्रीम आपकी कौन कौन सी है, आपकी रिवर भी हो सकती है स्ट्रीम में, कैनाल भी आपका हो सकता है, ये सारी चीजें आपकी हो सकती हैं। मतलब क्या है इसका भाई, देखो जैसे मान लो ये आपकी एक रिवर है, अच्छी खासी तरीके से बह रही है। क्लियर? आपको क्या लगा कि यार मुझे इस वाले पॉइंट पर, कौन से पर, इस वाले पॉइंट पर मुझे क्या बनाना है, हाइड्रोग्राफ बनाना है। तो यहाँ पे मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा कि भाई इस वाले पॉइंट से कितना डिस्चार्ज हो रहा है, पानी यहाँ से कितना डिस्चार्ज हो रहा है किसी पर्टिकुलर टाइम में। जैसे मान लिया आपने पूछ लिया भाई एक घंटे में कितना पानी यहाँ से निकल रहा है, दो घंटे में कितना पानी निकल रहा है, तो इस चीज को बताने के लिए आपका बनाया जाता है क्या, हाइड्रोग्राफ। और हाइड्रोग्राफ आपसे अगर एग्जाम में पूछेगा तो भी यही पूछेगा भाई किस किस के बीच में बनाया जाता है। तो ये भाई आपका बनाया जाता है डिस्चार्ज और टाइम के बीच में। डिस्चार्ज जो है ये आपका लेते हैं किसमें, क्यूमैक में। डिस्चार्ज आपका लिया जाता है क्यूमैक में, और जो आपका टाइम है ये आपका होता है किसमें, आवर में। क्लियर? डिस्चार्ज जो है ये आपका आता है कौन से एक्सिस पर, वाई एक्सिस पर, और टाइम जो है ये आपका आता है एक्स एक्सिस पर। क्लियर? तो ये आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है आपका हाइड्रोग्राफ। अब इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हैं हाइड्रोग्राफ में, लेकिन इन सारी बातों को पढ़ने में कोई हमारा मतलब नहीं है, क्योंकि सारी के सारी डिटेल अगर इसके बारे में हम लोग पढ़ना चाहें, इसके बहुत सारे अलग-अलग टाइप होते हैं। फ्लड हाइड्रोग्राफ है, यूनिट हाइड्रोग्राफ है, डिस्चार्ज का भी है आपका, रन ऑफ का भी है, तो अलग-अलग बहुत सारे इसके टाइप होते हैं। पांच सात तरीके के अलग-अलग इसके टाइप है हाइड्रोग्राफ के, लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो इसीलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। ओके, आपके सिलेबस में नहीं है, गेट ईएसई के सिलेबस में वो चीजें आती हैं तो वहां पर मैं पढ़ाता भी हूँ, लेकिन आपके जेई के सिलेबस में वो चीजें नहीं है तो मैं नहीं बता रहा। क्लियर? चलो, इसके अलावा दो तीन पॉइंट और लिख लीजिएगा भाई कि पीक डिस्चार्ज आपका क्या होता है। ठीक है, पीक डिस्चार्ज आपका क्या चीज होती है, पीक डिस्चार्ज ये होता है आपका highest point, highest point on hydrograph, hydrograph की जो एक हाइड्रोग्राफ है आपका, इसका जो हाईएस्ट पॉइंट होएगा वो किस बात को बताएगा आपका, पीक डिस्चार्ज को बताता है। ठीक है, चलो और तो इसमें कुछ बताने लायक है भी नहीं। जैसे मान लो आपका इस तरह से करके बना सकते हो कि ये आपका क्या हो गया, डिस्चार्ज हो गया। ठीक है, यहाँ पे आप लिख सकते हो डिस्चार्ज, मान लो कि आपका टेन, ट्वेंटी, थर्टी और ये फोर्टी, यहाँ पे आपका हो गया भाई टाइम। ठीक है, टाइम को आप कैसे लिख सकते हो, जैसे सुबह के नौ बजे का टाइम ये रहा, ठीक है, नाइन ए एम, दस बजे का, ग्यारह बजे का, बारह बजे का, एक बजे का और दो बजे का। तो जो हाइड्रोग्राफ आपका वो कैसे बना सकते हो आप, कुछ इस तरह से करके, ठीक है। अब इसमें ये जो ये वाला पॉइंट आपका आ रहा है, ये वाली जगह, ये आपकी क्या होती है, पीक डिस्चार्ज जिसे हम कह सकते हैं, पीक का पीक डिस्चार्ज। यहाँ पे आपका होगा रन ऑफ, जो रन ऑफ आपका हो रहा है वो वाला। तो इस तरह से करके आपके एक हाइड्रोग्राफ को बनाया जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सिर्फ यही बात इंपॉर्टेंट है कि हाइड्रोग्राफ जो है वो किस किस के बीच में बनाया जाता है, ठीक है। एग्जाम में ना तो आपसे हाइड्रोग्राफ बनवाया जाएगा, ना ही आपको बनाने के लिए दिया जाएगा। आपको सिर्फ ये पूछेगा कि हाइड्रोग्राफ जो है वो किस किस के बीच में बनाया जाता है। तो भाई किस किस के बीच में बनाया जाता है, डिस्चार्ज और टाइम के बीच में आपका हाइड्रोग्राफ प्लॉट किया जाता है। क्लियर। अब इसके बाद में देख लेते हैं यूनिट हाइड्रोग्राफ। यूनिट हाइड्रोग्राफ क्या चीज होता है, ठीक है, नोट कर लो भाई इस बात को। फिर यूनिट हाइड्रोग्राफ देखते हैं और यूनिट हाइड्रोग्राफ के बाद में हीटोग्राफ देखते हैं और हीटोग्राफ के बाद में आ जाते हैं अपनी फ्लड पर। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं अब यूनिट हाइड्रोग्राफ। यूनिट हाइड्रोग्राफ, ठीक है। यूनिट हाइड्रोग्राफ अगर हम देखना चाहें, ये हाइड्रोग्राफ की ही एक फॉर्म है। हाइड्रोग्राफ जो है हमारा, जो हमने अभी बनाया था, जो पढ़ा था डिस्चार्ज और टाइम के बीच में, उसी की एक मॉडिफाई फॉर्म भी इसे कहा जा सकता है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, ये होता है भाई आपका आ दी हाइड्रोग्राफ, ऐसे करके लिख लो इसे, दी हाइड्रोग्राफ, कुछ अलग करके लिख लो थोड़ा सा यार, या फिर ऐसे ही रहने दो। The hydrograph representing 1 centimetre of run off, 1 centimetre of run off at a unit time for a unit distance, ठीक है। रन ऑफ ऐसे करके लिख लो, unit run off for a unit time and specified area is known as unit hydrograph.
ठीक है, ये तो हो गया भाई इसका जो साइंटिफिक डेफिनेशन है वो। अगर हम हमारे अकॉर्डिंग इसको पढ़ना चाहें भाई, इसका हमारे अकॉर्डिंग क्या डेफिनेशन होगी, तो हमारे हिसाब से भाई इसकी डेफिनेशन होगी representing one centimetre of run off for a unit duration. ठीक है, कि एक सेंटीमीटर रन ऑफ होने में कितना टाइम लगेगा। ठीक है, समझ में आई बात कि भाई एक सेंटीमीटर रन ऑफ होने में कितना टाइम हमारा लग रहा है, इस बात को बताने के लिए आपका काम में लिया जाता है यूनिट हाइड्रोग्राफ। या फिर दूसरी डेफिनेशन लिखना चाहें हम, हिंदी में समझना चाहें, ठीक है, तो क्या लिख सकते हैं, हिंदी वाले जो हैं उन्हें बेटर समझ में आ जाएगा कि किसी निश्चित समय अंतराल में, किसी निश्चित समय में डिस्चार्ज और डिस्चार्ज एंड टाइम के बीच बनाया गया ग्राफ, बनाया गया ग्राफ, ये आपका कहलाता है क्या, यूनिट हाइड्रोग्राफ। अगर आपने किसी निश्चित समय अंतराल में, किसी फिक्स्ड, किसी फिक्स टाइम में आपने क्या किया, जो आपका डिस्चार्ज है और टाइम है, अगर इसके बीच में ग्राफ प्लॉट कर दिया तो ये आपका क्या कहलाएगा भाई, यूनिट हाइड्रोग्राफ कहलाएगा। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं हीटोग्राफ क्या चीज है। हीटोग्राफ जो है वो भी आपका एक होने को तो ग्राफ ही है, बट वो किस किस के बीच में बनाया जाता है ये बात भी देख लेते हैं। हीटोग्राफ, तो जो हाइड्रोग्राफ है फिर हीटोग्राफ जिसे कह सकते हैं, ये किस किस के बीच में बनाया जाता है, ये बनता है भाई आपका रेनफॉल इंटेंसिटी, रेनफॉल इंटेंसिटी बीच का ग्राफ। ओके, ये होता है आपका क्या, हीटोग्राफ कहा जाता है। क्लियर? या फिर हम कहें कि किस बात को बताता है ये, ये बताता है आपका रेनफॉल की इंटेंसिटी किसी पर्टिकुलर टाइम में। ठीक है, लिख भी लेना, represent distribution of, represent distribution of rainfall, या फिर कह सकते हैं distribution of discharge over a time period, कि किसी फिक्स टाइम पीरियड में आपका कितना जो है वो डिस्चार्ज हुआ वाटर का, कितना आपका पानी निकल गया। कैसे करके बना सकते हैं इसको देखिए, नीचे तक आपको दिख रहा होगा, ये तो आपका क्या हो गया, जो डिस्चार्ज है, फिर रेनफॉल कह सकते हो इसे, ये आपका हो गया रेनफॉल, और यहाँ पे आपका ये क्या हो गया, टाइम, ठीक है, रेनफॉल और टाइम। यहाँ पे मान लिया आपका 10 बजे था, यहाँ पे आपका 11 बजे, यहाँ पे आपका 12 बजे, यहाँ पे 1 बजे, यहाँ 2 बजे, ठीक है, यहाँ पे फिर 3 बजे, ऐसे करके लिख लेना भाई, इनको लास्ट में zero zero और लगा लेना, दिख तो रहा होगा आपको नीचे तक, ठीक है, 2 बजे और ये 3 बजे, और यहाँ पे एक और बना लेना आपका 4 बजे। अब मान लो आपका जो है 10 से लेकर के 11 बजे के बीच में आपके रेनफॉल की इंटेंसिटी कितनी रही, मान लो यहाँ तक आपकी इंटेंसिटी है, ठीक है, ये मान लो आपका 2 हो गया, 4, 6, 8 और 10, 2 4 6 8 10। मान लिया आपकी 10 से लेकर के 11 बजे के बीच में इंटेंसिटी कितनी थी, 2 थी, लेकिन 11 से लेके 12 के बीच में आपकी इंटेंसिटी जो है वो कितनी हो गई, 6 हो गई, ठीक है। फिर 12 से लेके 1 बजे के बीच में आपकी जो इंटेंसिटी है वो कितनी रही, 10, ठीक है, 10 सेंटीमीटर की आपकी इंटेंसिटी रही, ओके। इसके अलावा 1 से 2 के बीच में आपकी जो इंटेंसिटी है वो कुछ और रही, फिर आपकी इंटेंसिटी जो है फिर से कुछ चेंज हो गई ऐसे करके, फिर ये आपकी इतनी कम रह गई और फिर बाद में फिर से बढ़ गई, ओके। तो इस तरह का जो आपका एक ग्राफ बनाते हो आप, किसके बीच में, इंटेंसिटी और टाइम के बीच में, तो इस वाले ग्राफ को आपका क्या कहा जाता है, हीटोग्राफ। क्लियर? जो रेनफॉल इंटेंसिटी और टाइम के बीच में बनाया जाता हो वो ग्राफ आपका क्या कहलाता है, हाइटोग्राफ कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे एग्जाम में ये पूछा जाना मुश्किल है, बट अगर आपसे कभी भी ऐसा ग्राफ दे दे और ये पूछ ले कि भाई एक हाइटोग्राफ है और इस तरह से आपको अगर मान लो बना दिया और आपसे पूछ लिया कि भाई बताओ साढ़े बारह से लेकर के, सॉरी ये 12 बजे से लेकर के और 1 बजे के बीच में रेनफॉल की कितनी इंटेंसिटी है, तो आप कैसे चेक करोगे इसको, ऐसे करके कि भाई अगर साढ़े, सॉरी बारह बजे से लेकर के और 1 बजे के बीच में कितनी आपकी बारिश हुई, वो हुई आपकी 10 सेंटीमीटर। अगर आपसे पूछ लिया कि भाई बताओ 11 से लेके 12 के बीच में कितनी बारिश हुई, तो बता सकते हो कितनी हुई, 6 से थोड़ी सी ज्यादा हुई। ऐसे ही करके कि भाई ये जो है 10 से 11 के बीच में कितनी हुई आपकी बारिश, 2 सेंटीमीटर हुई। तो ऐसे करके आप बता सकते हो, ठीक है। क्या कह रहे हो, एट क्वेश्चंस थे हाइड्रोग्राफ से। हाँ भाई आ जाते हैं, किसी किसी एग्जाम में आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं, ओके, कहीं से भी आपके आ जाते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए भाई कैसे करके उसको बनाया जाता है। ये जो आपका हीटोग्राफ है किसके बीच में होता है भाई, रेनफॉल इंटेंसिटी और टाइम के बीच में। अब यहाँ से क्वेश्चन किस तरह का बनता है ये बात हम देखते हैं। या तो आपसे पूछ लेगा कि जो हीटोग्राफ है वो किस किस के बीच में बनाया जाता है, कौन कौन सी चीजों के बीच में आपके हीटोग्राफ को प्लॉट किया जाता है। तो भाई ये जो आपका हीटोग्राफ है ये बनाया जाता है रेनफॉल की इंटेंसिटी, कि भाई आपकी जो बारिश है वो कितनी तेज आई इसके बीच में और टाइम के बीच में, ठीक है, इन दो चीजों के बीच में आपका हीटोग्राफ जो है वो बनाया जाता है। क्लियर। अब मान लो आपने हीटोग्राफ, आपको पता है, आपको क्या पता चला कि ऊपर वाला मैं एक बार थोड़ा सा रेज कर देता हूं, ठीक है, ढंग से आपके समझ में आ जाएगा। ठीक है दीपक कुमार जी, ये किसी ने लिया हो तो बढ़िया है, अदरवाइज एक दूसरा भी बना लेना। कह दिया, क्या कह दिया, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ लो। आपसे कह रखा है भाई कि रेनफॉल इंटेंसिटी, ओके, और एक तरफ आपको दे रखा है यहाँ पे टाइम। टाइम मान लो आपको दे दिया कि सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर के और साढ़े नौ बजे तक, नाइन थर्टी ए एम तक कितनी आपकी रेनफॉल इंटेंसिटी है, फोर सेंटीमीटर। इसके बाद में, इसके बाद में भाई साढ़े नौ बजे से लेकर के नाइन थर्टी से और टेन थर्टी तक कितना दे दिया आपको इंटेंसिटी, सिक्स सेंटीमीटर दे दी। फिर साढ़े दस से लेकर के और साढ़े ग्यारह बजे तक, ग्यारह तीस तक कह दिया कि भाई इनके बीच में एक हीटोग्राफ बनाओ। तो कैसे बनाओगे, सिंपल सा है, कैसे बनाते हैं कि वाई एक्सिस पर तो आपको क्या लेना है, रेनफॉल को, और यहाँ पे आपको ले लेना है टाइम को। ये तो हो गया आपका टाइम, और यहाँ पे आपका क्या हो गया, रेनफॉल। ठीक है, two four six eight ten, okay, दिख रहा होगा आपको, नहीं भी दिख रहा तो भी समझ लीजिए ये वाली जो लाइन जा रही है रेनफॉल के लिए, थोड़ा नीचे मैं लिख रहा हूं इसे। ठीक है, आपने क्या किया, आपको पता है टाइम भी यहाँ पे लिख लो, लो यहाँ पे लिख लीजिएगा एट थर्टी, यहाँ पे आपका हो गया नाइन थर्टी, यहाँ पे आपका हो गया टेन थर्टी, यहाँ पे हो गया इलेवन थर्टी और यहाँ पे हो गया ट्वेल्व थर्टी। ठीक है, आपको क्या कह रखा है, साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे की जो कितनी बारिश हुई है, चार सेंटीमीटर। तो क्या करोगे, चार सेंटीमीटर तक बना दो, ये लो साढ़े आठ से साढ़े नौ के बीच में चार सेंटीमीटर आपकी बारिश हुई, आपने बना दिया। साढ़े नौ से लेकर के साढ़े दस तक कितनी हुई, छह सेंटीमीटर। तो इस छह सेंटीमीटर को भी बना दो, साढ़े नौ से साढ़े दस तक कितनी हुई, छह सेंटीमीटर हुई। तो कैसा बनेगा आपके बार इसका हीटोग्राफ जो होगा वो कुछ इस तरह से करके, ओके, ये लो, यहाँ आपने बना दिया भाई इसका साढ़े नौ से लेकर के और साढ़े दस बजे तक के। अब आपसे क्या कह रखा है भाई लास्ट में तीसरा वाला जो है वो कि साढ़े दस से साढ़े ग्यारह तक कितनी हुई, दस सेंटीमीटर। तो क्या करोगे, फिर से आपको तो वही बनाना है, ठीक है। साढ़े दस से साढ़े ग्यारह में कितनी हुई, दस सेंटीमीटर। तो अब के बाद ये कुछ इस तरह से करके बन जाएगा। ये हो गया आपका दस सेंटीमीटर, ये हो गया आपका सिक्स सेंटीमीटर, ये आपका फोर सेंटीमीटर है ही। तो ये बनेगा आपका हीटोग्राफ। क्लियर? मतलब रेनफॉल की इंटेंसिटी और टाइम के बीच में जो ग्राफ हमारा प्लॉट किया जाता है वो हमारा क्या कहलाता है, हीटोग्राफ कहलाता है। क्लियर? कोई दिक्कत भाई, कोई समस्या अब बता दो, समझ में नहीं आया हो तो भी। देखिए अब इसके अलावा, इसके अलावा एक बात और लिख लीजिएगा हीटोग्राफ में कि जो एरिया होता है हीटोग्राफ का वो किस चीज को शो करता है, टोटल रेनफॉल को शो करेगा। यहाँ पे मैं नीचे लिख रहा हूं, स्टार मार्क करके इस बात को लिख लीजिएगा। Area of, area of hyetograph shows total rainfall, total rainfall. कि जो एरिया होता है ना इस हीटोग्राफ का, ये पूरे रेनफॉल को बताता है। कैसे बताता है देखो, मान लो आपसे पूछ लिया टोटल रेनफॉल कब से लेकर कब तक का, दस बजे से लेकर के और चार बजे तक का, तो आप कैसे बताओगे इसका जो एरिया है पूरा, मतलब कि दो सेंटीमीटर तो यहाँ पे हो गई, छह सेंटीमीटर यहाँ हुई थी, दस सेंटीमीटर यहाँ पे हुई थी, यहाँ पे फिर से कितनी थी, पाँच सेंटीमीटर ये होगी यहाँ पर, और ये कितनी है आपकी चार ये हो गई, एक सेंटीमीटर ये हो गई और तीन सेंटीमीटर ये, ठीक है। तो इन सबका जब आप टोटल करोगे, इस पूरे का जब आप टोटल करोगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, टोटल रेनफॉल आपका कितना हुआ, ठीक है। तो ऐसे करके यहाँ से ये भी कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर? चलिए नोट करिए इस चीज को फटाफट से। चलो अब फ्लड के बारे में भी पढ़ लेते हैं थोड़ा बहुत कि जो बाढ़ होती है हमारी वो कैसे करके आ जाती है और होती क्या है बाढ़। सबको पता है भाई बाढ़ क्या होती है, फ्लड क्या होती है। अब इसके बारे में अगर हम ज्यादा वो करेंगे कि भाई कैसे करके आती है बाढ़, अरे बाढ़ ज्यादा क्यों आ जाती है, अगर वाटर level आपका ज्यादा इंक्रीज हो गया तो आपकी बाढ़ आ जाएगी, सीधी सी बात है। ओके, अभी भी नहीं आया समझ में? अरे दीपक जी कुछ भी नहीं है इसके अंदर यार, रेनफॉल इंटेंसिटी और टाइम के बीच में अगर हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो वही हमारा क्या कहलाता है, हीटोग्राफ कहलाता है, बस और कुछ मत समझो इसमें।
ठीक है, इसमें समझना क्या है, रेनफॉल की इंटेंसिटी आपकी कितनी है। मान लो इंटेंसिटी मैंने कल ही बताया था आपको रेनफॉल की क्या होती है, क्या होती है। जैसे मान लो आपका दो सेंटीमीटर पर आवर हो गया, चार सेंटीमीटर पर आवर हो गया, जैसे दो सेंटीमीटर पर आवर, चार सेंटीमीटर पर आवर, या फिर एम एम में या फिर सेंटीमीटर पर आवर में इसकी यूनिट होती है। ठीक है, इंटेंसिटी की यूनिट क्या होती है आपकी, एम एम पर आवर या फिर सेंटीमीटर पर आवर। ये आपकी रेनफॉल इंटेंसिटी की क्या होती है, यूनिट होती है। क्लियर। अब ये जो आपकी रेनफॉल इंटेंसिटी है इसके और टाइम के बीच में जो हम ग्राफ प्लॉट करते हैं वो हमारा क्या कहलाता है, हीटोग्राफ कहलाता है। बस इसके अलावा कुछ मत समझो, ज्यादा दिमाग पर जोर देने की जरूरत नहीं है। ये चीजें बहुत कम आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस होते हैं। चलिए अब हम पढ़ लेते हैं भाई फ्लड के बारे में। सो नेक्स्ट नोट कर लीजिएगा आप लोग फ्लड। नेक्स्ट लिख लीजिएगा फ्लड एंड इट्स कंट्रोल या फिर फ्लड एंड फ्लड कंट्रोल। अगर हम फ्लड की डेफिनेशन लिखना चाहें कि भाई फ्लड जो है वो होती क्या है, ठीक है, तो बाढ़ की डेफिनेशन सब लोगों को पता होगी, अपने अकॉर्डिंग जो भी समझना हो बाढ़ की डेफिनेशन को वो समझ लीजिएगा। लेकिन साइंस की टर्म में अगर हम लिखना चाहें इसको थोड़ा सा, भाई बाढ़ आपकी क्या होती है और क्या इसकी डेफिनेशन हो सकती है, तो इसके लिख लीजिएगा when water level, when water level rises above the maximum water level, the maximum water level in water resources, then it is called flood. मतलब अगर आपके जो वाटर रिसोर्सेज हैं, वाटर रिसोर्स मतलब जैसे आपका रिवर हो गया, ठीक है, या फिर कोई पॉन्ड हो गया, तो ऐसी चीजों में अगर आपके रिवर पॉन्ड वगैरह इनमें आपका एक जो है वो एक मैक्सिमम वाटर level डिसाइड होता है, ठीक है, एक मैक्सिमम वाटर level जहाँ तक आपका पानी जो है वो बढ़ जाए तो ठीक है, और अगर उस मैक्सिमम वाटर level से भी ज्यादा अगर आपका पानी आ जाए उस नदी में, तो इस चीज को फिर नाम दिया जाता है आपका बाढ़ का, ठीक है। अगर आपका water level maximum water level से भी ज्यादा हो गया तो आप क्या कहोगे कि भाई जो है बाढ़ आ चुकी है। क्लियर। अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमारे पढ़ने के लिए, वो हमें क्या पढ़ते हैं कि estimation of maximum flood discharge, estimation of maximum flood discharge, maximum flood discharge जो होता है हमारा, जो मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज है, ठीक है, इसे हम कैसे करके कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके लिए भाई आपके अलग-अलग फॉर्मूले होते हैं, ओके। और सबसे पहला अगर हम फॉर्मूला पढ़ना चाहें तो वो आपका होता है डिकेंस फॉर्मूला, ठीक है, नोट भी करते रहिएगा साथ-साथ इसको। सबसे पहला जो आपका फॉर्मूला होता है वो होता है डिकेंस फॉर्मूला। और ये जो डिकेंस फॉर्मूला है आपका, ये क्या होता है, यहां से आपका डिस्चार्ज मतलब Q equals to C A की पावर थ्री बाय फोर, ठीक है, सी ए की पावर थ्री बाय फोर। अब ये सी क्या है, ए क्या है, इन्हें भी देख लेते हैं। सी आपका यहां पर होता है, सॉरी एक काम करो थोड़ा अलग करके लिख लो इनको, ठीक है, बाद में ये लिख लेना भाई फॉर्मूला। पहले एक बात और लिख लीजिए कि जो डिकन्स फॉर्मूला ये कहां पर काम में लिया जाता है, ये लिया जाता है आपका नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया, इसके अलावा सेंट्रल इंडिया, सेंट्रल इंडिया में ऐसे काम में लिया जाता है, ओके। ये जो डिकेंस फॉर्मूला है ये आपका डिस्चार्ज कैलकुलेट करने के लिए, मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज कैलकुलेट करने के लिए काम में लिया जाता है। कौन से एरिया में, इंडिया में, जो नॉर्थ इंडिया है आपका और जो सेंट्रल इंडिया है, यहाँ पे काम में लेते हैं। और फॉर्मूला इसका होता है फिर Q equals to C A की पावर थ्री बाय फोर। अब ये C यहाँ पर क्या होता है, C आपका होता है कॉफिशिएंट ऑफ फ्लड कॉफिशिएंट, ठीक है, C आपका क्या होता है, फ्लड कॉफिशिएंट, और A क्या होता है, एरिया ऑफ कैचमेंट, ठीक है, एरिया ऑफ कैचमेंट।
जिसे किसमें लिख सकते हैं हम? स्क्वायर किलोमीटर में लेकर के चलते हैं। और डिकन्स फॉर्मूला के बाद में सेकंड हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या होता है? रेव्स फॉर्मूला। ये आपका कहाँ पर काम में लिया जाता है? ये आपका काम में लेते हैं भाई साउथ इंडिया में। अगर आपको साउथ इंडिया में मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज कैलकुलेट करना है तो आपको रेप्स फॉर्मूला काम में लेना पड़ेगा, ठीक है। और ये फॉर्मूला क्या होता है आपका? Q equals to C A की पावर टू बाय थ्री, ठीक है, सी ए की पावर टू बाय थ्री, ये आपका होता है रेप्स फॉर्मूला। आया भाई बात समझ में कि अगर आपको नॉर्थ इंडिया और सेंट्रल इंडिया में करना है, नॉर्थ इंडिया मतलब जो उत्तरी भारत है जिसमें हम भी लोग आते हैं, ठीक है, ये नॉर्थ में ही मान सकते हो। तो नॉर्थ इंडिया और सेंट्रल इंडिया मतलब सेंट्रल इंडिया के अंदर जो आपका एमपी का पार्ट हो गया और यूपी का कुछ पार्ट हो गया, ये जो बीच वाला पार्ट है बिहार का, ये सेंट्रल इंडिया माना जाता है। तो सेंट्रल इंडिया में आपका जो है वो ये वाला फॉर्मूला चलता है मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज कैलकुलेट करने के लिए। अब सी की वैल्यू भी आपकी अलग-अलग ली जाती है, ठीक है, इस सी की वैल्यू भी आप लोग लिख लीजिएगा यहाँ पर कि जो सी है आपका ये 11.4 तो कहाँ पे होता है, नॉर्थ में होता है, ठीक है। और इस सी की वैल्यू आपकी 13.5 से 19.5 तक कहाँ पर होती है, दिख तो रहा है ना भाई नीचे आप लोगों को, मैं थोड़ा ऊपर करके लिख देता हूँ, या फिर रहने दो, सी की वैल्यू मत रखो, कोई जरूरी भी नहीं है याद रखना। आपसे सिर्फ ये फॉर्मूला ही पूछ सकता है एग्जाम अगर पूछेगा तो, कि अगर आपको मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज कैलकुलेट करना है कहाँ पर, नॉर्थ इंडिया में, तो कौन सा फॉर्मूला काम में लोगे, या फिर डायरेक्ट पूछ सकता है भाई डिकन्स फॉर्मूला आपका क्या होता है। ये सिर्फ एक फॉर्मूला है जो आपको याद रखने ही पड़ेंगे, इनको तो भाई रटना पड़ता है, देखो सीधी सी बात है, कोई इनका तरीका नहीं है शॉर्ट में इनको याद रखने का, और बहुत ही कम चांस इस चीज के होते हैं कि आपसे एग्जाम में ये पूछी भी जाए, लेकिन फिर भी हमें पढ़ना पड़ता है तो इसीलिए हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा आ जाता है इंग्लिश फॉर्मूला। इंग्लिश फॉर्मूला तीसरे नंबर पर, थर्ड नंबर पर हमारा आ जाता है इंग्लिश फॉर्मूला। कहीं ये मत समझ लेना भाई मैंने इंग्लिश की स्पेलिंग गलत लिखी है, ठीक है, ये इंग्लिश की जगह है ना, यही वाला आई यहाँ पे काम में आता है, ई काम में नहीं लिया जाता। बहुत सारे लोग यही गलती करते हैं, क्या लिख के आ जाते हैं इंग्लिश फॉर्मूला, लेकिन ये इंग्लिश नहीं होता, ये आई वाला होता है, ठीक है, इसमें ई की जगह आई का यूज लिया जाता है। क्लियर। अब यहाँ पे फॉर्मूला किस तरह से होता है, ये Q equals to one twenty three A divide by under root A plus ten point four, ठीक है। ये आपका किसका फॉर्मूला होता है, डिकन्स सॉरी इंग्लिश फॉर्मूला होता है। और कौन से एरिया में इंडिया में काम में लेते हैं इस फॉर्मूले को, ये आप काम में लिया जाता है फोर बॉम्बे प्रेसिडेंसी, ठीक है, या फिर कहें कि भाई महाराष्ट्र में ऐसे काम में लेते हैं, ठीक है, महाराष्ट्र में काम आता है। मतलब अगर आपसे पूछ ले भाई महाराष्ट्र में किस फॉर्मूले से आप फ्लड डिस्चार्ज कैलकुलेट करोगे, क्या कह रहे हो भाई, ट्रिक क्या बना रहे हो? मैं सात वर्ड से याद रख सकते हो, तीन चार पांच छह सात, हाँ अपने अकॉर्डिंग भाई जो ट्रिक बनानी चाहो वो ट्रिक बना सकते हो, ठीक है, जैसा भी आपको याद रखना हो, जैसे भी आपको सुटेबल हो वो आप याद रख सकते हो। इन दोनों को याद रखने का देखो डिकेंस और रेब, इसीलिए मैंने इन दोनों को यहाँ पर एक साथ लिखा हुआ है, ठीक है। एक आपका काम आता है साउथ इंडिया में और एक काम में आता है आपका नॉर्थ इंडिया में और सेंट्रल इंडिया में, ठीक है। और इंग्लिश फॉर्मूला आपका काम में कहाँ पे आता है, महाराष्ट्र में या फिर बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो है, कुछ एक पार्ट गुजरात का भी इसके अंदर आ सकता है आपका, आप चाहो तो गुजरात के अंदर भी ये वाला फॉर्मूला काम में ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि महाराष्ट्र में जरूरी नहीं है ये आपका बॉम्बे प्रेसिडेंसी के लिए बनाया हुआ फॉर्मूला है। बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो है वो काफी बड़ी प्रेसिडेंसी भी थी, अंग्रेजों के जमाने की थी, ठीक है। तो इसके बाद में फिर चलो नेक्स्ट देख लेते हैं नवाब जंग बहादुर साहब का फॉर्मूला, ठीक है। जब नाम ही इतना बड़ा है इनका तो फॉर्मूला भी थोड़ा बड़ा ही होगा, ऐसा हम सोच सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फोर्थ नंबर पर नवाब जंग बहादुर फॉर्मूला, ठीक है, जंग बहादुर फॉर्मूला, ठीक है। तो ये भाई जो फॉर्मूला है वो उनके खुद के नाम पे है, नवाब जंग बहादुर साहब ने अपना ये फॉर्मूला बनाया था, तो उन्होंने अपना खुद का नाम ही दे दिया कि नवाब जंग बहादुर फॉर्मूला, कि ये फॉर्मूला मैंने बनाया है तो मेरा ही नाम चलेगा। इसीलिए भाई अच्छा है कि इंडिया वालों ने बहुत कम फॉर्मूले वगैरह बनाए, वरना सारे के सारे फॉर्मूलों का नाम ऐसा ही होता, नवाब जंग बहादुर, अल्ताफ राजा, ठीक है, पता चले भाई सोनू निगम का भी कोई फॉर्मूला आ गया, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूले हैं वो आपके इसके नाम के ऊपर ही है, नवाब जंग बहादुर साहब का जो फॉर्मूला है, ये नाम पढ़ के तो ऐसा लगता है कि यार ये अपना लोकल सा होगा, लेकिन ये इंडिया में काम नहीं आता। ये कहाँ के लिए काम में लिया जाता है? फॉर अमेरिका, ठीक है। इंडिया में इस फॉर्मूले को काम में नहीं लेते। अगर आपको अमेरिका के अंदर जाकर के वहां की बाढ़ कैलकुलेट करके आनी है, अरे मेरे नाम से क्या फॉर्मूला निकालूं यार, ठीक है, थोड़ा अजीब सा लगता है। अगर इंडिया में लोगों ने फॉर्मूले निकाले होते तो ग्रेविटी को भी है ना पता नहीं क्या नाम दे देते, ठीक है।
चलो तो वही फटाफट से नोट कर लो, फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ आपके सामने, Q equals to C A की power zero point nine nine three plus one by fourteen log A, ठीक है। ये आपका नवाब जंग बहादुर साहब ने फॉर्मूला दिया था, सॉरी प्लस की जगह माइनस है, ओके। तो ये नवाब जंग बहादुर साहब जो थे अपना फॉर्मूला देख करके चले गए थे और उन्होंने क्या कहा था कि भाई सी की वैल्यू आपको कितनी लेनी पड़ेगी, यहाँ पर सी की वैल्यू आपको लेनी पड़ती है यहाँ पे 48 से लेकर के 60 के बीच में। तो ये बात भाई नवाब जंग बहादुर साहब ने कही थी कि आपको अगर मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज कैलकुलेट करना है अमेरिका में जाकर के, ठीक है, तो ट्रंप के पास जाइए और जाकर के कहिए भाई हमको नवाब जंग बहादुर साहब का फॉर्मूला अप्लाई करना है, वो करने देंगे तो ठीक है, नहीं करने दे तो, तो भी ठीक है, क्या फर्क पड़ रहा है, ठीक है। तो ये भाई आपका फॉर्मूला होता है Q equals to C A zero point nine nine three minus one by fourteen log A, clear. इसके बाद में आ जाता है आपका फैनिंग्स फॉर्मूला, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिएगा फिफ्थ नंबर पर फैनिंग्स फॉर्मूला। फैनिंग साहब ने अपना क्या फॉर्मूला दिया, फैनिंग साहब ने कहा कि भाई जो डिस्चार्ज होगा वो कितना होगा, सी ए की पावर फाइव बाय सिक्स होगा। ये किसने कहा था, फैनिंग साहब ने कहा था, ठीक है। तो ये फैनिंग साहब ने अपना फॉर्मूला दे दिया। इसके बाद में एक और आए थे हमारे फुलर साहब, और फुलर साहब क्या फॉर्मूला देके गए ये बात भी देख लेते हैं, पहले आप इनको नोट करिए। चलो भाई ऊपर लिख देता हूँ मैं किनका फॉर्मूला, फुलर साहब का फॉर्मूला। सिक्स्थ नंबर पर आ जाते हैं आपके फुलर साहब, फुलर्स फॉर्मूला। और ये जो फुलर साहब थे ये इतने ज्यादा फूले हुए आदमी थे कि इन्होंने अपना फॉर्मूला भी है ना फूला हुआ सा ही निकाला। क्या कह रहे हो भाई? मैम की क्लास कब लगेगी भाई? मैडम की क्लास जो है वो 11 बजे से होती है और आज भी आप नोटिफिकेशन में जाके चेक कर लीजिएगा, मैम की क्लास जो है वो 11 बजे से होती है रोज स्टार्ट, ठीक है। अब ये जो फुलर फॉर्मूला है, अब ये जो फुलर साहब थे ये बड़े ही फूले हुए टाइप के आदमी थे, फूले हुए टाइप के थे, तो उन्होंने क्या किया अपना फॉर्मूला भी है ना फुला दिया। और उनका फॉर्मूला क्या कहता है, फुलर्स फॉर्मूले के अकॉर्डिंग सी ए की power 0.8 bracket 0.8 plus log T, और यहाँ पे आ जाता है फिर आपका ये 2.67 A to the power minus zero point three. ये कुछ इस तरह से करके इनका फॉर्मूला है, ओके।
सॉरी थोड़ा सा अलग कर लेना इसको यहाँ पे जाकर के, ये होता है आपका one plus zero point eight log T, और ये होता है आपका one minus, sorry one plus है या फिर वन माइनस है, हम्म, वन प्लस, हाँ टू पॉइंट सिक्स सेवन, फिर बाद में था आपका ए की पावर माइनस zero पॉइंट थ्री। हाँ अब जाके बिल्कुल परफेक्ट बन गया ये, ठीक है। तो भाई इतना बड़ा इनका फॉर्मूला है जो याद नहीं रहता, लेकिन मेरा एक याद रखने का अलग तरीका है, मैंने वो तरीका जो है ना वो भी कई बार उसमें भी चूक जाता है आदमी। तो ये जो इतना बड़ा फॉर्मूला है ये आपको रटना ही पड़ेगा या फिर अपने अकॉर्डिंग कोई ट्रिक इसकी बनानी पड़ेगी। मैंने तो उसकी ट्रिक ऐसे बना रखी है भाई, यहाँ पर भी पॉइंट एट इसकी पावर में है, यहाँ पर भी पॉइंट एट से लॉग टी की मल्टीप्लिकेशन होगी, और यहाँ पे two point six seven into ये जो है पॉइंट थ्री, ये यहाँ पे आपका आ जाता है। अब यहाँ पे टी क्या होता है, देखो ये जो टी है वो आपका होता है number of years in which maximum flood is considered, ठीक है। क्या होता है ये टी आपका, number of years in which maximum flood is considered, कि कितने साल तक के लिए आप मैक्सिमम फ्लड यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हो। क्या कह रहे हैं भाई, आरएसएमएसबी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्या फॉर्मूला? भाई देखो आजकल के जो एग्जाम्स होते हैं ना उनमें कुछ भी पूछ लिया जाता है, कोई भरोसा नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूं भाई कि इन फॉर्मूले को थोड़ा सा आप याद रख लीजिएगा, खासकर जो आपके डिकेंस फॉर्मूला है, रेप्स जो फॉर्मूला है और इंग्लिश फॉर्मूला जो है, इन तीन फॉर्मूले को आप ढंग से याद रख लीजिएगा। बाकी फॉर्मूला को ना भी रखो तो भी आपका काम चल जाएगा, बट ये तीन फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। कौन कौन से? पहला आपका होता है डिकेंस फॉर्मूला, सेकंड आपका था रेफ फॉर्मूला और थर्ड था आपका इंग्लिश फॉर्मूला। ये तीन फॉर्मूले भाई आपको याद होने ही चाहिए, तीनों बड़े ही सिंपल से फॉर्मूले। यहाँ पे तो क्या है, पावर में थ्री बाय फोर, यहाँ पे पावर में टू बाय थ्री, और इंग्लिश फॉर्मूला जो है यहाँ आपका ये होता है one twenty three A divide by A plus ten point four, ठीक है। तो ये तीन आपके फॉर्मूले हैं, इन तीनों फॉर्मूले को याद रख लो। बाकी के फॉर्मूले मैं इसलिए लिखवा रहा हूँ क्योंकि ये जो फॉर्मूले है वो आपके गेट और ईएस में काम में आते हैं, और हो सकता है कि आपसे कभी भी कोई भी पूछ ले, और कुछ लोगों को कह भी देते हैं कि भाई आपने कंप्लीट सिलेबस नहीं करवाया, तो भाई कंप्लीट सिलेबस मैं करवाते हुए चल रहा हूँ, इसलिए मुझे इन फॉर्मूलों को लिखवाना जरूरी है। क्लियर? इसके बाद में नेक्स्ट हमारा आ जाता है रेशनल फॉर्मूला, ठीक है। तो रेशनल फॉर्मूला भी लिख लीजिएगा।
रेशनल फॉर्मूला ये होता है आपका one by thirty six into A into K into P C ठीक है, ये आपका फॉर्मूला हो जाता है। अब यहाँ पर ए क्या है? ए होता है आपका एरिया ऑफ कैचमेंट, ठीक है। ए क्या होता है आपका? Area of catchment. P क्या है आपका? पीसी, ये होता है आपका रेनफॉल इंटेंसिटी, रेनफॉल इंटेंसिटी जिसे आपका लिया जाता है सेंटीमीटर पर आवर में होता है यहाँ पे। और ये जो आपका के है ये होता है आपका कॉफिशिएंट, ठीक है, कॉफिशिएंट या फिर कांस्टेंट इसे कह सकते हो। के होता है आपका कांस्टेंट। क्लियर? तो आई भाई ये बात समझ में, ये जो आपका लास्ट रेशनल फार्मूला होता है। अब इसके अलावा कि भाई फ्लड को कैसे कंट्रोल करें, बाढ़ को कैसे काबू में रखें, तो भाई बाढ़ को काबू करने के तरीके आपके ये होते हैं कि जो फ्लड वाटर आपका आ रहा है, जो फ्लड वाटर है उससे आप रिलीज कर सकते हो किसी भी सोर्स में, दूसरे सोर्स में, या फिर कुछ भी और ऐसे एक्स्ट्रा बहुत सारे काम होते हैं जिनके थ्रू आप फ्लड को कंट्रोल कर सकते हो। तो ये आपकी कुछ एक चीजें थी जो आज हम लोगों ने पढ़ी। तो आज के लिए इतना ही काफी है। बाकी नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग कुछ एक कल नेक्स्ट क्लास का भी टॉपिक मैं बता देता हूँ, जो हाइड्रोलॉजी है वो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। और इसके बाद में नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं कैनाल के बारे में। तो कल भाई तैयार होकर के आइएगा कैनाल पढ़ने के लिए। जो हमारी कैनाल होती है, नहर जो होती है, ठीक है, कैनाल, इसमें हम पढ़ने वाले हैं भाई कितने टाइम की होती है, ठीक है, कितने टाइप की हमारी कैनाल होती है। एक जो कैनाल का सिस्टम होता है कि कैनाल जो है वो वाटर डिस्ट्रीब्यूट कैसे करती है, एक सिस्टम आप में सब लोगों ने पढ़ा होगा। कोई भी teacher जो इरिगेशन पढ़ाता है ना, वो एक डायग्राम जरूर बताता है बच्चों को, कौन सा वाला, कि यहाँ से होकर के एक रिवर जा रही है, इस रिवर से फिर ये कैनाल निकल रही है, इस कैनाल से फिर एक का निकाल देता है मेजर डिस्ट्रीब्यूटरी, एक निकाल देता है यहाँ से फिर माइनर डिस्ट्रीब्यूटरी, और फिर ये पानी पहुँच जाता है भाई फील्ड के अंदर। सब लोगों ने डायग्राम देख रखा होगा, तो हम भी देख लेंगे। नहीं भाई इवनिंग में क्लास नहीं है, इवनिंग की क्लास जो है वो मंडे से मैं स्टार्ट करने की सोच रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो आपकी जो मॉर्निंग वाली क्लास के साथ साथ इवनिंग वाली जो क्लास है वो भी आपको मंडे से स्टार्ट हो जाएगी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के लिए, ठीक है। बाकी आज के इस क्लास में अगर कुछ समझ में नहीं आया हो तो पूछ सकते हो, और समझ में आ गया हो तो थम्स अप करके बता दीजिए, फिर मैं भी चलता हूँ भाई, टाइम भी काफी हो चुका है, दो घंटे से भी ज्यादा हमारी क्लास हो चुकी है, ठीक है। फटाफट से बता दो भाई, सवा दो घंटे तक क्लास हमारी चल चुकी है, काफी लंबी क्लास रही है आज की, क्योंकि हमें कंप्लीट भी करना था हाइड्रोलॉजी को, और जितना जल्दी कंप्लीट हो जाए उतना ही बढ़िया है। भाई कल से हम लोग अब अपने वापस से अपने कैनाल के ऊपर आने वाले हैं कि कैनाल के कितने टाइप होते हैं, सिलेबस तो पूरा करवाओगे भाई? सिलेबस जो है वो मैंने अभी तक का तो पूरा करवाया है, आगे अगर मैं जिंदा रहा और क्लास चलती रही तो सिलेबस आपका जरूर पूरा करवाया जाएगा, ठीक है। सिलेबस में अब तक हमने बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़े हैं, सबके सबको हमने कंप्लीटली पढ़ा है। आप चाहो तो प्लेलिस्ट में जाकर के चेक करके देख लीजिएगा, बहुत सारे हमारे सब्जेक्ट हो चुके हैं, अच्छे तरीके से हमने सबको कंप्लीटली पढ़ा है। तो हम आगे जो हमारे दो चार सब्जेक्ट बचे हुए हैं उनको भी हम ढंग से ही पढ़ने वाले हैं, क्योंकि आपके सब्जेक्ट अब ज्यादा नहीं बचे हुए। इरिगेशन के बाद में आपका बच जाता है सोम, सोम के बाद में आपकी एफएम और एफएम के बाद में आपका स्टील, ये आपके सब्जेक्ट बच जाते हैं। तो इन सब्जेक्ट को भी हम लोग जल्दी से ही पढ़ लेने वाले हैं कंप्लीटली। ओके, सो चलते हैं भाई, कल फिर से मिलते हैं एक ऐसी ही क्लास के साथ में। तो वक्त हो गया है उस बात को बोलने का कि सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए और जुड़े रहिए Meena Classes के साथ में। कल फिर से मिलते हैं एक ऐसी ही क्लास के साथ में। कल हम कैनाल स्टार्ट करने वाले हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, आदाब, थैंक यू।